हेलो दोस्तों, नमस्कार, आप सभी का स्वागत है target classes with harish sir में। इस वीडियो में हम physical education से रिलेटेड कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो आगामी tgt, pgt, Bihar physical education, rajasthan pti grade second, third एवं dsssb, kvs, nvs, MP TET, htet सभी के लिए बहुत उपयोगी सिद्ध होंगे। और जो लोग भी हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे किसी भी नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप सभी लोगों को समय से मिल सके। आज की जो वीडियो है मैराथन वीडियो होने वाली है, जिसमें आप लोग अपना रिवीजन भी करते रहिएगा कि एग्जैक्ट आपका क्या स्कोर रह रहा है, और साथ में आप एक से दो बार सुपर फास्ट वीडियो के माध्यम से इसका रिवीजन कर लीजिएगा, जिससे आपके सभी क्वेश्चंस आसानी से कंप्लीट हो सकें। तो पामेल हार्स के प्रदर्शन क्षेत्र की लंबाई कितनी होती है, यह फर्स्ट क्वेश्चन है। चार मीटर, आठ मीटर, नवासी मीटर या फिर चौंतीस मीटर। बिल्कुल सभी लोग अपना आंसर अटेम्प्ट कीजिएगा। मैराथन वीडियो है आप सभी लोगों के लिए। फोर मीटर से रिलेट कर जाता है, ए ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करेंगे। पामेल हार्स के प्रदर्शन क्षेत्र की चौड़ाई कितनी होती है? जो पामेल हार्स है इसके प्रदर्शन क्षेत्र की जो चौड़ाई होती है वह कितनी होती है? देखिए सभी लोगों को आंसर अटेम्प्ट करना है, जितने भी लोग तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि आप सभी लोग नौकरी प्राप्त करना चाहते हैं और एक कंटिन्यूटी के साथ में आप लोग चैनल के साथ में जुड़े हुए हैं, तो अपना रिवीजन आप लोग अवश्य कीजिएगा। यहां पे आंसर आप लोग जो अटेम्प्ट करेंगे किस ऑप्शन से रिलेट करेगा, पांच मीटर हो जाएगा, सात मीटर होगा, चार मीटर होगा या फिर नौ मीटर। इसमें आपको उत्तर अटेम्प्ट करके बताना है कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो हो जाएगा यहां पे ए बी सी डी में से किस ऑप्शन से आपका उत्तर रिलेटेड है। राइट आंसर आप लोगों ने अटेम्प्ट कर दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है पामेल हार्स के उपकरण में पामेल की लंबाई कितनी होती है? जो पामेल हार्स का उपकरण है इसमें जो पामेल की लंबाई होती वह कितनी होगी? ये देखिएगा thirty centimetre, twenty five centimetre, thirty one centimetre या फिर आपका डी ऑप्शन दिया हुआ है ट्वेंटी सेंटीमीटर। क्वेश्चन नंबर थर्ड में आप लोग राइट आंसर अटेम्प्ट कीजिएगा कि यहां पे जो उत्तर है वह किस ऑप्शन से रिलेट करता है, कौन सा ऑप्शन इसका राइट आंसर है। मोस्ट इंपॉर्टेंट बेहतरीन प्रश्न, बिल्कुल एक कंटिन्यूटी के साथ में आप सभी लोग अपनी तैयारी कीजिएगा, क्योंकि आप लोग भी जानते हैं कि वर्तमान समय कंपटीशन का टाइम है और इस कंपटीशन में वही आगे निकलेगा जो एक लगातार मेहनत करेगा और अच्छी तरीके से अपनी तैयारी को कंप्लीट करता जाएगा। राइट आंसर यहां पे थर्ड में जो हो जाएगा आप लोगों का सी ऑप्शन से रिलेट करता है, 31 सेंटीमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। पामेल हार्स के उपकरण पर पामेल की ऊंचाई कितनी होती है? जो पामेल हार्स है इसके उपकरण पर पामेल की ऊंचाई कितनी होती है? 10 सेंटीमीटर, 12 सेंटीमीटर, 15 सेंटीमीटर या फिर डी ऑप्शन है 20 सेंटीमीटर। बताइए क्वेश्चन नंबर फोर्थ में आप लोगों का आंसर जो है ये कौन सा ऑप्शन राइट आंसर है? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो राइट आंसर अगर आप physical education की तैयारी कर रहे हैं तो सभी के आंसर्स आ रहे होंगे और एक सिस्टमैटिक तरीके से आप लोगों को क्वेश्चंस प्रोवाइड किए जाते हैं। बी उत्तर इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। पामेल हार्स की सतह की जमीन से ऊंचाई कितनी होती है? जो पामेल हार्स है इसकी सतह से जो जमीन की ऊंचाई होती है वो कितनी होती है? देखिएगा पाँच नंबर प्रश्न में आप लोग उत्तर अटेम्प्ट कीजिएगा। डी ऑप्शन जो दिया हुआ है वो 180 सेंटीमीटर दिया हुआ है। आप लोग अपना आंसर देख लीजिएगा क्या होना चाहिए। बिल्कुल डी ऑप्शन में 180 सेंटीमीटर है। क्या आंसर होगा? क्या डी उत्तर इसका करेक्ट आंसर हो जाता है? बोलिए। 115 सेंटीमीटर, 125 सेंटीमीटर, 150 सेंटीमीटर या फिर 180 सेंटीमीटर। तो सही उत्तर जो हो जाएगा 115 सेंटीमीटर। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है हॉरिजॉन्टल बार जमीन से कितनी ऊंचाई पर रहता है? जो हॉरिजॉन्टल बार है वह जमीन से कितनी ऊंचाई पर रहता है, इसमें आप लोग देखिएगा क्या आंसर हो सकता है। 210 सेंटीमीटर, 270 सेंटीमीटर, 250 सेंटीमीटर या फिर डी ऑप्शन है 280 centimetre. Most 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 important question है। क्वेश्चन नंबर सिक्स में हॉरिजॉन्टल बार जो है जमीन से कितनी ऊंचाई पर रहता है, ये जमीन से जो होती है ऊंचाई वो कितनी होती है बताइएगा। 280 सेंटीमीटर से रिलेट करेगा क्या आंसर? यहां पे सही आंसर आप लोगों ने अटेम्प्ट किया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। हॉरिजॉन्टल बार स्पर्धा में प्रदर्शन क्षेत्र की लंबाई कितनी होती है? इसमें जो प्रदर्शन क्षेत्र है उसकी लंबाई कितनी होती है? 12 मीटर, 66 मीटर, 45 मीटर या फिर डी ऑप्शन है 34 मीटर। Question number seven, horizontal bar स्पर्धा में प्रदर्शन क्षेत्र जो है इसकी लंबाई आप लोगों को बताना है कि इसकी लंबाई कितनी होगी।
बिल्कुल जबरदस्त क्वेश्चंस हैं, एक सीरीज के अकॉर्डिंग आपके ये क्वेश्चंस आपको प्रोवाइड किए जा रहे हैं। सभी लोग क्वेश्चंस को आसानी पूर्वक सॉल्व कर सकते हैं। राइट आंसर आप लोग का रिवीजन भी हो रहा है क्योंकि आप लोगों ने ऑलरेडी बुक्स को पढ़ रखा है। तो सेवेंथ का आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन, 12 मीटर से रिलेट करेगा ए उत्तर राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करेंगे। हॉरिजॉन्टल बार स्पर्धा में प्रदर्शन क्षेत्र की चौड़ाई कितनी होती है? जो हॉरिजॉन्टल बार स्पर्धा, इसमें जो प्रदर्शन क्षेत्र है इसकी चौड़ाई आपको बताना है कि वह कितनी होगी। 6 मीटर होगी, 3 मीटर होगी, 8 मीटर होगी या फिर आपका डी ऑप्शन दिया हुआ है 9 मीटर। क्वेश्चन नंबर 8 में आप लोग आंसर अटेम्प्ट कीजिएगा। हॉरिजॉन्टल बार स्पर्धा में जो प्रदर्शन क्षेत्र है इसकी चौड़ाई कितनी होती है? ये 3 मीटर होती है। यहां पे बी ऑप्शन आप लोगों का आंसर आ चुका है, राइट आंसर से रिलेट करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं। हॉरिजॉन्टल बार स्पर्धा में बार का व्यास कितना होता है? इसमें जो व्यास होगा, जो डायमीटर होगा 2.8 सेंटीमीटर होगा, 8.8 सेंटीमीटर होगा, 9.9 सेंटीमीटर या फिर डी उत्तर है 5.5 सेंटीमीटर। सभी लोग आंसर्स देखिएगा, राइट आंसर किस उत्तर से रिलेट करेगा? ए, बी, सी या फिर डी उत्तर। करेक्ट आंसर आप लोगों का क्या है? ए ऑप्शन 2.8 सेंटीमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। हॉरिजॉन्टल बार स्पर्धा में इसकी लंबाई बताना है आपको, ये कितनी होगी? देखिएगा 290 दिया हुआ है डी ऑप्शन में, बिल्कुल देख लीजिएगा आंसर यहां पे आप लोगों को क्या होना चाहिए, 240, 230, 280 या फिर 290। क्वेश्चन नंबर 10, सही आंसर आप लोगों का आना चाहिए और सभी लोगों ने जो राइट आंसर अटेम्प्ट किया है 240 सेंटीमीटर से रिलेटेड है, ए ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट आंसर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है पामेल हार्स के ऊपरी सतह की चौड़ाई कितनी होगी? तो पामेल हार्स जो है इसका जो ऊपरी सतह है इसकी जो चौड़ाई होगी वह कितनी होगी? 35 सेंटीमीटर, 30 सेंटीमीटर, 40 सेंटीमीटर या फिर डी ऑप्शन है 70 सेंटीमीटर। क्वेश्चन नंबर 11, ए ऑप्शन आ चुका है, सभी लोगों का राइट आंसर ए उत्तर से रिलेट करता है, ए ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। पामेल हार्स के नीचे सतह की लंबाई कितनी होती है? जो पामेल हार्स इसके नीचे जो सतह की लंबाई होगी वह कितनी होगी? 180 मीटर, 160 सेंटीमीटर, 150 मीटर या फिर 129 मीटर।
क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ आप लोगों का आंसर आना चाहिए बिल्कुल सही और राइट आंसर आप लोग अटेम्प्ट कर दीजिएगा कि यहां पे जो क्वेश्चंस आपको दिया जा रहा है इसका उत्तर क्या होगा। बिल्कुल एक कंटिन्यूटी बनाइएगा और अपनी तैयारी को जारी रखिएगा physical education के लिए। physical education एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसकी नंबर ऑफ पोस्ट भी आप लोग जानते हैं कितनी आती है, कंपटीशन कितना ज़्यादा रहता है वो भी आप लोग को पता है, क्योंकि बहुत सालों से इसमें अभी तक उस तरीके से वैकेंसी नहीं आनी आई है जितनी आनी चाहिए, क्योंकि कोई भी डिपार्टमेंट होता है वहां पे जो वैकेंसीज आपकी आती हैं एक रेशियो में आती, तो इसलिए इस रेशियो में आपको सिलेक्शन भी प्राप्त करना है जितनी भी वैकेंसीज हैं। बी ऑप्शन होगा 160 सेंटीमीटर, बी उत्तर इसका करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं। पामेल हार्स के नीचे जो है सतह की चौड़ाई बता दीजिएगा। सभी क्वेश्चन एक दूसरे आंसर से जुड़े हुए हैं। बोलिए, बिल्कुल एक सीक्वेंशियल चैप्टर वाइज आपके क्वेश्चंस हैं और ये क्वेश्चन जिसने भी पढ़ रखे हैं उनका रिवीजन भी आसानी से कंप्लीट हो जाएगा। सही आंसर आप सभी का हो जाएगा 30 सेंटीमीटर से रिलेट करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एकल एरोबिक जिम्नास्टिक के प्रदर्शन क्षेत्र की लंबाई कितनी होती है? इस क्षेत्र की जो लंबाई होती है वह कितनी होती है? 7 मीटर होती है, 9 मीटर होती है, 44 मीटर होती है या फिर 33 मीटर होती है। एकल एरोबिक जिम्नास्टिक के प्रदर्शन क्षेत्र की लंबाई। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन्थ में आप लोग आंसर अटेम्प्ट करेंगे कि राइट आंसर यहां पे जो होगा ये कौन सा ऑप्शन होगा, ए बी सी या फिर आपकी स्क्रीन पर डी ऑप्शन दिया हुआ है, राइट आंसर से रिलेट करता है। जल्दी जल्दी आप सभी लोग क्लास को ज्वाइन कीजिएगा और क्वेश्चंस का लेवल जो आपको दिया जा रहा है आप लोगों के एग्जाम के अकॉर्डिंग, आप लोग bpsc के अगर प्रिपरेशन कर रहे हैं प्रेजेंट टाइम में तो आप लोग रिवीजन अवश्य कीजिएगा। tgt कंपटीशन तैयारी जारी रखिएगा। एलटी ग्रेड की जो लोग भी तैयारी कर रहे हैं वो भी अपनी तैयारी को जारी रखें और साथ साथ में आप लोग emrs का भी फॉर्म जो भी स्टूडेंट्स फिल किए हुए हैं वो भी अपने कंपटीशन की तैयारी जारी रखें। और dsssb का एग्जाम बहुत दिनों से पेंडिंग है, तो इन सभी एग्जाम्स के लिए भले ही आप कम पढ़िए, क्योंकि htet और bpsc के लिए तो आपको मेहनत वर्तमान में करनी पड़ेगी। जो भी स्टूडेंट्स अदर वैकेंसीज के लिए फॉर्म अप्लाई किए हुए हैं भले ही कम पढ़िएगा लेकिन पढ़िएगा डेली, कुछ ना कुछ आप क्वेश्चंस का रिवीजन करते रहिएगा, जिससे आपके माइंड मेकअप बना रहेगा कि physical education का जो कंपटीशन लेवल वो कितना है और किस तरीके से आपको प्रिपरेशन करनी है। तो फोर्टीन्थ का जो आंसर हो जाता है यहाँ पे ए ऑप्शन से रिलेट करता है, 7 मीटर इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एकल के एरोबिक जिम्नास्टिक के प्रदर्शन क्षेत्र जो है इसकी चौड़ाई कितनी होती है?
देखिए फिफ्टींथ में आपका आंसर यहां पे जो होगा ये क्या होना चाहिए, देख लीजिए। डी ऑप्शन में टेन मीटर दिया हुआ है, सात मीटर, तैंतीस मीटर, बाईस मीटर या फिर दस मीटर। तो ये होता है आपका राइट आंसर, सात मीटर से रिलेट करता है ए ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर करेक्ट उत्तर। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करेंगे। महिलाओं के लिए वॉल्टिंग टेबल जो है इसकी लंबाई कितनी होती है? जो महिलाओं के लिए वॉल्टिंग टेबल की लंबाई होती है वो कितनी होती है? एक सौ दस सेंटीमीटर होती है, एक सौ बीस सेंटीमीटर, एक सौ चालीस सेंटीमीटर या फिर डी ऑप्शन है एक सौ उनहत्तर सेंटीमीटर। देखिएगा सोलह नंबर प्रश्न है, महिलाओं के लिए वॉल्टिंग टेबल की लंबाई कितनी होती है? तो ये जो लंबाई होती है एक सौ बीस सेंटीमीटर होती है। बी ऑप्शन इस प्रश्न का सही उत्तर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। महिलाओं के लिए वॉल्टिंग टेबल की चौड़ाई कितनी होती है? इसमें अब इसकी ब्रेथ बताइएगा, लेंथ आपने देख लिया, यहां पे आपका कौन सा ऑप्शन होगा। इस क्वेश्चन को देखिए, सभी क्वेश्चंस आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हैं, रिवीजन आपका कंप्लीट होना चाहिए। 17 नंबर हो जाता है यहाँ पे 95 सेंटीमीटर से रिलेट करेगा। देखिएगा यहाँ पे ए ऑप्शन भी दिया हुआ है मीटर, तो इन क्वेश्चंस को आप लोग देखने के बाद में यूनिट भी ध्यान रखिएगा, क्या यूनिट दी हुई, क्योंकि कभी-कभी आप लोग आंसर आपको पता है, आपने तुरंत सर्किल लगाया और आपने सर्किल भी वहां पे टिक कर दिया। उसके बाद जब आप घर आते हैं या फिर आंसर सीट मैच करते हैं तब आपको पता चलता है कि आपने उत्तर कौन सा अटेम्प्ट किया और कौन सा होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं, क्योंकि तैयारी आप लोग कर रहे हैं, लगातार कर रहे हो, तो तैयारी आपकी बेहतरीन है। बस छोटे-छोटे मिस्टेक्स को ध्यान रखिएगा, इससे आप लोग का स्कोर और बढ़ेगा अगर इन मिस्टेक्स से आप लोग बचे रहते हैं। एटीन्थ दिया हुआ स्प्रिंग बोर्ड को वॉल्टिंग टेबल से महिला एवं पुरुष वॉल्ट स्पर्धा में कितनी दूरी पर रखा जाता है? इसको कितनी दूरी पर रखा जाता है? 1.10 मीटर की दूरी पर रखा जाता है, 1.15 मीटर की दूरी पर रखा जाता है, 1.20 मीटर या फिर 1.25 मीटर। मैराथन वीडियो आप लोग के लिए है। इस मैराथन वीडियो में आप लोग देखिएगा कितने प्रश्न आप लोग सही कर रहे हैं। सही आंसर आप लोगों का हो जाएगा 18 में सी ऑप्शन से रिलेट करेगा, 1.20 मीटर से रिलेटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महिलाओं के लिए वॉल्ट स्पर्धा के लिए रनवे की मोटाई कितनी होती है? इसके लिए जो रनवे की मोटाई होती है वह कितनी होती है? दो दशमलव सात पाँच सेंटीमीटर होती है, दो दशमलव दो पाँच सेंटीमीटर और थ्री सेंटीमीटर या फिर two point five centimetre. Question number nineteen, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न, सभी लोग अटेम्प्ट कीजिए।
महिलाओं के लिए वॉल्ट स्पर्धा के लिए जो रनवे होता है उसकी मोटाई बताना है, तो ये होता है 2.5 सेंटीमीटर। सभी का आंसर आ चुका है डी उत्तर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं, पुरुषों के लिए वॉल्ट स्पर्धा के लिए रनवे की मोटाई बताइएगा। आप क्वेश्चन नंबर 20 देखिए, सभी लोग आंसर अटेम्प्ट कीजिए। बिल्कुल जो भी स्टूडेंट पेड ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं, नया बैच आप लोग का शुरू किया जा रहा है, आप सभी लोग जुड़ सकते हैं। Nine six two one eight one nine two zero nine पर कांटेक्ट कर सकते हैं और फाइव हंड्रेड रुपीज़ का पेमेंट कर सकते हैं। फ़ोन पे, गूगल पे, अमेजन पे, पेटीएम अकाउंट पे, व्हाट्सअप पेमेंट या फिर किसी अन्य के माध्यम से भी आप पेमेंट करके स्क्रीनशॉट सेंड करके ग्रुप से तुरंत ज्वाइन हो सकते हो। बहुत बेहतरीन तरीके से ग्रुप में जो भी आपको डेली मॉक टेस्ट, क्विज या फिर एग्जाम पैटर्न पर प्रैक्टिस सेट या फिर एक सिस्टमेटिक तरीके से जो सीरीज चलाई जाती है उसको प्राप्त कर सकते हैं। उसके साथ साथ में अगर नए स्टूडेंट हो टेन थाउजेंड प्लस क्वेश्चन की पीडीएफ भी प्राप्त कर अपना रिविजन और अच्छी तरीके से तैयारी कंप्लीट कर सकते हैं। जिसको भी ज्वाइन करना है ज्वाइन कर सकते हैं। आप लोग का जो बैच है वो शुरू किया जा चुका है। क्वेश्चन नंबर 20 डी ऑप्शन हो जाता है, यहाँ पे आपका राइट आंसर से रिलेट कर जाएगा डी उत्तर, दो दशमलव पांच सेंटीमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है 21, निम्नलिखित में से कौन सा सही है? इसमें से बताइएगा जो निम्न में से कौन सा ऑप्शन है जो सही है। Vaulting horse, vault vaulting, vaulting horse table. 21, 21 क्या है यहाँ पे कौन सा सही पूछा गया, तो ये वॉल्ट से रिलेट करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं, 22 है, पुरुषों की वॉल्ट स्पर्धा में वॉल्टिंग टेबल की ऊंचाई कितनी होती है? पुरुषों की वॉल्ट स्पर्धा है, इसमें जो वॉल्टिंग टेबल है इसकी ऊंचाई कितनी होती है, इसकी ऊंचाई आपको बताना है। 135 सेंटीमीटर होती है, एक सौ छाछठ सेंटीमीटर होती है, 444 सेंटीमीटर होती है या फिर 543 सेंटीमीटर होती है। 22 नंबर क्वेश्चन आप लोगों का है, यहाँ आप लोग आंसर अटेम्प्ट कीजिएगा कि जो पुरुषों की वॉल्ट स्पर्धा है इसमें वॉल्टिंग टेबल की ऊंचाई कितनी होती है। तो इसमें जो वॉल्टिंग टेबल है इसकी ऊंचाई कितनी होती है, 135 सेंटीमीटर। ए ऑप्शन इसका होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं। अब ये सेकंड क्वेश्चन है, वॉल्ट स्पर्धा में वॉल्टिंग टेबल की लंबाई बताइएगा। यहाँ आप लोग क्वेश्चंस को बिल्कुल ध्यान रखिएगा, थोड़ा थोड़ा चेंज किया गया है इन क्वेश्चंस में। 330 सेंटीमीटर, 120 सेंटीमीटर, 332 सेंटीमीटर या फिर डी ऑप्शन है 222 सेंटीमीटर। क्वेश्चन नंबर 23 में आपका आंसर जो होता है वह किस उत्तर से रिलेट करेगा।
पुरुषों की वॉल्ट स्पर्धा में वॉल्टिंग टेबल की लंबाई बताना है कितनी होती है, तो ये होती है 120 सेंटीमीटर। बी उत्तर आप लोगों का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है पुरुषों की वॉल्ट स्पर्धा में वॉल्टिंग टेबल जो है इसकी चौड़ाई बताइएगा। वॉल्टिंग टेबल की जो चौड़ाई होती है वो 66 सेंटीमीटर होती है, 55 सेंटीमीटर होती है, 95 सेंटीमीटर या फिर 111 सेंटीमीटर। क्वेश्चन नंबर 24, सभी लोग आंसर अटेम्प्ट करेंगे और राइट आंसर से उत्तर जो रिलेट करेगा ए, बी, सी या फिर डी ऑप्शन। एग्जैक्ट उत्तर सभी का आना चाहिए। राइट आंसर सभी ने अटेम्प्ट कर दिया है। सी ऑप्शन 95 सेंटीमीटर से रिलेटेड है, सी उत्तर इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करेंगे। वॉल्ट से क्या तात्पर्य है? जो वॉल्ट है इससे तात्पर्य आपको बताना है क्या तात्पर्य है, लटकना, पकड़ना, छलांग मारना या फिर इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर 25 बहुत इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल सभी लोग अपने आंसर्स देख लीजिएगा। 25 नंबर, तो ये आपका आंसर हो जाता है छलांग मारना से रिलेट करता है, सी ऑप्शन इस प्रश्न का रिलेटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है स्प्रिंग बोर्ड को तकनीकी रूप से क्या कहा जाता है? जो स्प्रिंग बोर्ड है इसको जो तकनीकी रूप से कहा जाता है वह क्या कहते हैं? 26, बस इसी कंटिन्यूटी के साथ में आप सभी लोग मेहनत कीजिएगा। इसके पहले के वीडियो जिसने भी नहीं देखे यूट्यूब पर सर्च कीजिएगा physical education by Pankaj sir, playlist में जाइएगा, आप सभी वीडियोस का लिंक देख सकते हैं। प्रैक्टिस सेट्स, मैराथन वीडियोस का लिंक आपको एक में पिनअप किया गया उसको देख सकते हैं। डेली जो आपका 9:30 पे क्लास रहती है उसका भी वीडियोस का लिंक मिल जाएगा। बाकी अदर क्वेश्चंस जो हैं वो भी आपको वहाँ पे देखने के लिए मिल जाएंगे। आप लोग बेहतरीन रिवीजन कर सकते हो। जितने भी स्टूडेंट ग्रुप में जुड़े हुए हैं, जो भी सीरीज आपको एक सिस्टमैटिक तरीके से सभी क्वेश्चंस प्रोवाइड किए जाते हैं उन क्वेश्चंस को अवश्य डेली का डेली रिपीट करते रहिएगा, अपना मॉक टेस्ट लगाते रहिएगा। 26 नंबर है वॉल्टिंग बोर्ड, इस क्वेश्चन का राइट आंसर है बी उत्तर इसका सही हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। महिलाओं के लिए फ्लोर स्पर्धा के लिए प्रदर्शन क्षेत्र जो है इसकी लंबाई कितनी होती है? इसकी जो लंबाई होती है 12 मीटर होती है, 55 मीटर होती है, 44 मीटर होती है, या फिर डी ऑप्शन भी दिया हुआ है 33 मीटर। 27, महिलाओं के लिए फ्लोर स्पर्धा के लिए प्रदर्शन क्षेत्र जो है इसकी लंबाई कितनी होती है? बोलिए। बिल्कुल सभी लोग आंसर अटेम्प्ट करिएगा। तो ये हो जाता है आपका 12 मीटर से रिलेट करता है, ए ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। पुरुषों के लिए फ्लोर स्पर्धा के लिए प्रदर्शन क्षेत्र जो है इसकी चौड़ाई बता दीजिएगा। प्रदर्शन क्षेत्र की चौड़ाई क्या होती है? 55 मीटर होती है, 12 मीटर होती है, 15 मीटर या फिर अट्ठावन मीटर। 28 में 28। सभी लोग आंसर अटेम्प्ट करिएगा। और एक बेहतरीन क्वेश्चंस की सीरीज है, इन क्वेश्चंस को आप लोग एक बार रिवीजन अवश्य कर लीजिएगा। बी ऑप्शन इसका सही आंसर आप लोग की स्क्रीन पर है, बी उत्तर करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से आर्टिस्टिक जिम्नास्टिक की कौन सी स्पर्धा है? और ये मैराथन वीडियो, मैराथन वीडियो में आप लोगों के जो क्वेश्चंस होते हैं वो 100 के ऊपर ही रहते हैं। 200 क्वेश्चंस आपको दिए जा रहे हैं, शायद 210 क्वेश्चंस हैं इस वीडियो में। इन क्वेश्चंस का रिवीजन बहुत बेहतरीन तरीके से आपको कंप्लीट करना है। अगर इसमें से एक भी क्वेश्चन मिले तो एग्जाम में वो गलत ना होने पाए। फ्लोर से रिलेट करता है, भी ऑप्शन आप लोग का राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। बैलेंसिंग बीम की लंबाई कितनी होती है? जो बैलेंसिंग बीम है इसकी लंबाई बताना है कि वह कितनी होती है। 5 मीटर, 8 मीटर, 99 मीटर या फिर डी उत्तर है 22 मीटर। क्वेश्चन नंबर 30, देखिए बैलेंसिंग बीम है, इसकी लंबाई। सभी लोग आंसर अटेम्प्ट कीजिएगा। ए ऑप्शन से रिलेट करता है, ए उत्तर 5 मीटर इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, एरोबिक जिम्नास्टिक है जो इसमें प्रदर्शन क्षेत्र के चारों तरफ बॉर्डर तथा सेफ्टी बॉर्डर क्रमशः कितना होता है। ये जो एरोबिक जिम्नास्टिक में प्रदर्शन क्षेत्र है इसके चारों तरफ बॉर्डर और एवं सेफ, सेफ्टी बॉर्डर जो होता है वो कितना होगा। आप सभी लोगों का आंसर आप लोग की स्क्रीन पर है। सही उत्तर आप लोग का क्या हो सकता है? चार ऑप्शन हैं, इसमें से आपका एक उत्तर सही होगा। और यूपी tgt में टोटल 125 क्वेश्चंस आपके पूछे जाएंगे और 4 नंबर का एक प्रश्न होगा, 500 का पूर्णांक आपका बनेगा। इन 500 मार्क्स में से जिसके अधिकतम अंक होंगे सिलेक्शन उसी स्टूडेंट का होगा। और क्वेश्चन का लेवल अगर पिछली बार की तरीके से होता तो कट ऑफ हाई जाने के पूरे पूरे चांसेस हैं।
थर्टी फर्स्ट यहाँ पे आंसर आप लोग की स्क्रीन पर है। One metre into one metre से रिलेट करता है, इसमें आपका one metre into one metre यानी कि बी ऑप्शन इसका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, अगर कोई जिम्नास्टिक कॉल करने के 20 सेकंड्स के अंतर्गत प्रदर्शन नहीं करता है तो कितने अंक काटे जाते हैं, तब कितने अंक इसमें से कट होते हैं? एक, जीरो दशमलव पाँच, दो या फिर दो दशमलव पाँच। बत्तीस, देखिए एक, जीरो दशमलव पाँच, दो या फिर दो दशमलव पाँच। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, सभी लोग आंसर अटेम्प्ट करेंगे। कोई जिम्नास्टिक कॉल करने के 20 सेकंड के अंतर्गत प्रदर्शन नहीं करता है तो इसके अंक जो कटते हैं 0.5। आप सभी लोगों का आंसर आ चुका है, बिल्कुल सही उत्तर आप लोग अटेम्प्ट करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिदमिक जिम्नास्टिक में कितनी स्पर्धाएं होती हैं? जो रिदमिक जिम्नास्टिक है उसमें जो स्पर्धाएं होती हैं वह कितनी होती हैं? दो, तीन, पाँच, आठ। बिल्कुल एक कंटिन्यूटी, एक बिल्कुल टाइम टेबल सेट कीजिए और आप लोग तैयारी करते रहिएगा, क्योंकि बहुत से स्टूडेंट्स के दिमाग में ये है कि अभी सर एग्ज़ाम नहीं हो रहा है तो किस तरीके से क्या किया जाए। देखिए आपका एग्ज़ाम लेट हो रहा है, सभी लोग जानते हैं कि एग्ज़ाम लेट हुआ है, लेकिन आप अगर एग्ज़ाम लेट हुआ है तो क्या तैयारी बंद कर देंगे? आपको अपनी तैयारी जारी रखनी, क्योंकि सिलेक्शन आपको प्राप्त करना है, ना कि यहाँ पे जो एग्ज़ाम कंडक्ट कराएगा आयोग। आयोग का वर्क है एग्ज़ाम को कंडक्ट कराना और आपका वर्क है अपनी पढ़ाई को जारी रखना। इसलिए आप सभी लोग भले ही कम पढ़िएगा, लेकिन एक कंटिन्यूटी जो होती है, एक सिस्टमेटिक तरीका, उसके अकॉर्डिंग आप धीरे धीरे थोड़ा पढ़िएगा अवश्य, जिससे आपके अगर एग्ज़ाम नोटिस आ जाता है तो उस टाइम पे आप लोगों का रिवीजन आसानी से कंप्लीट हो सके और आपके दिमाग में एक कॉन्फिडेंस लेवल बना रहे कि आप होने वाले एग्जाम्स को क्रैक कर सकते हैं। और जितने भी स्टूडेंट्स bpsc की तैयारी कर रहे हैं उनका एग्ज़ाम अभी पंद्रह दिनों के बाद होना है, तो आप सभी लोग तैयारी बेहतरीन करिएगा। और htet के अभ्यर्थी भी बारह से तेरह दिन बचे हुए हैं, वो भी अपनी तैयारी बेहतरीन तरीके से करते रहें, क्योंकि आप सभी लोगों के लिए जो भी टाइम सेटअप बना हुआ है उसी के अंतर्गत आपको पूरी तैयारी करनी है। तो इस तैयारी में आप लोग जो अभी पढ़ाई कर रहे हैं इसके रिजल्ट आने तक हो सकता है आपका dsssb का एग्जाम हो जाए, emrs का एग्जाम हो जाए, यूपी tgt का एग्जाम हो जाए, यूपीएलटी की वैकेंसी मिल जाए। तो ये जो आपने पढ़ाई की है तो इसका बेनिफिट आगे भी मिलेगा।
इसलिए कभी ये ना दिमाग में रखिएगा कि अभी आपका एग्जाम हो जाएगा इसके बाद पढ़ाई आपकी खत्म हो जाएगी। जब तक कि आप सिलेक्शन प्राप्त नहीं कर लेते हैं, आपको खुद से नहीं लगता कि अभी आप सफल हुए, तब तक के कंटिन्यूटी बनाए रखिएगा। सी ऑप्शन इसका हो जाएगा सही उत्तर। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है रिदमिक जिम्नास्टिक के मैट जो है इसकी लंबाई बता दीजिएगा। बिल्कुल जो भी student daily mock test quiz exam pattern पर प्रैक्टिस है जो भी ग्रुप के अंदर प्रोवाइड किया था ज्वाइन होना चाहते हैं पेड ग्रुप से, तो इसी नंबर पर कांटेक्ट करके पेमेंट कर सकते हैं। फोन पे, गूगल पे, अमेजन पे, पेटीएम अकाउंट पे, व्हाट्सअप पेमेंट या फिर किसी अन्य के माध्यम से भी आप पेमेंट करके स्क्रीनशॉट सेंड करके ग्रुप से ज्वाइन हो सकते हैं। ए ऑप्शन इसका सही आंसर हो जाएगा, राइट आंसर से रिलेटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। रिदमिक जिम्नास्टिक के मैट की चौड़ाई कितनी होती है? जो रिदमिक जिम्नास्टिक है इसके मैट की चौड़ाई बताइएगा। बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है, सही आंसर हो जाएगा 13 मीटर इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है रिदमिक जिम्नास्टिक के लिए मैट के चारों तरफ बॉर्डर कितना चौड़ा रहता है? इसके अंतर्गत जो बॉर्डर होगा उसकी आपको ब्रेथ बतानी है, तो ये कितना होगा देखिएगा। क्वेश्चन नंबर 36 एग्जैक्ट 50 सेंटीमीटर से रिलेट करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। रिदमिक जिम्नास्टिक के बॉर्डर के चारों तरफ खाली क्षेत्र कितना रहता है? जो इसके चारों तरफ खाली क्षेत्र रहता है वह कितना रहता है? 1 मीटर, 2 मीटर, 5 मीटर या फिर डी ऑप्शन 7 मीटर। 37। क्वेश्चन नंबर 37 एग्जैक्ट उत्तर आप लोगों का जो है यहां पे बी ऑप्शन हो जाएगा, 2 मीटर से रिलेट करता है। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है रिदमिक जिम्नास्टिक में जो गेंद प्रयोग की जाती है उसका वजन कितना होता है? देखिए इसका वजन 400 ग्राम होगा, 500 ग्राम होगा, 200 ग्राम होगा या फिर आपकी स्क्रीन पर एक डी ऑप्शन दिया हुआ है 100 ग्राम। इसका वजन होगा 100 ग्राम। आंसर हो जाएगा आपका डी उत्तर यहाँ पे सही आंसर है, बिल्कुल करेक्ट उत्तर। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं। रिदमिक जिम्नास्टिक में जो बॉल प्रयोग की जाती है उसका व्यास होता है, इसका जो व्यास होता है वह कितना होता है? 10 से 15 सेंटीमीटर, 15 से 18 सेंटीमीटर, 18 से 20 सेंटीमीटर, फिर 12 से 15 सेंटीमीटर। आप सभी के रिवीजन के लिए क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट है और आप लोगों ने ऑलरेडी क्वेश्चंस पढ़ रखे हैं और यहाँ पे वीडियो के माध्यम से जब आप पढ़ेंगे तो आप लोगों की तैयारी बेहतरीन हो जाएगी। सी ऑप्शन इसका सही आंसर हो जाता है, राइट आंसर। और जो भी स्टूडेंट ग्रुप से जुड़े हुए उन्होंने ऑलरेडी इन क्वेश्चंस का रिवीजन भी कर लिया होगा और जब आपका रिवीजन 2-3 बार कंप्लीट होता है तो आपके आंसर्स भी कंप्लीट हो जाते हैं और आपके एग्जाम में अगर क्वेश्चन पूछा जाता है तो वो गलत नहीं होता है।
बिल्कुल तैयारी आपकी बेहतरीन होनी चाहिए, भले ही आप एक बार में पढ़ें या फिर दो तीन बार में तैयार करें। 40 का आंसर हो जाएगा रबर, मुलायम प्लास्टिक, ए व बी दोनों या फिर इनमें से कोई भी ऑप्शन सही नहीं है। रिदमिक जिम्नास्टिक में जो बाल प्रयोग की जाती है वह कौन से पदार्थ की बनी होती है, किस पदार्थ से निर्मित की जाती है? देखिएगा ए व बी दोनों यानी रबर एवं मुलायम प्लास्टिक इन दोनों से रिलेटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है रिबन की चौड़ाई कितनी होती है? जो रिबन है इसकी जो चौड़ाई होती है फोर टू सिक्स सेंटीमीटर होती है, फाइव टू सिक्स सेंटीमीटर होती है, फोर टू एट सेंटीमीटर, ये एक डी ऑप्शन है, टू से दो से पांच centimetre, two to five centimetre. Forty one क्या आंसर आप लोग अटेम्प्ट कर रहे हैं? क्वेश्चन नंबर 41 में आप लोगों का जो उत्तर है इसमें ए ऑप्शन आपका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है रिबन बना होता है, जो रिबन है यह किसका बना होता है? नायलॉन का बना होता है, जूट का बना होता है, सॉटन या फिर प्लास्टिक का बना होता है। रिबन की बात करते हैं तो ये बना होता है नायलॉन का, जूट, सॉटन या फिर प्लास्टिक। तो ये ऑप्शन आप लोगों ने जो अटेम्प्ट किया है सही उत्तर आपने अटेम्प्ट कर लिया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। रिदमिक जिम्नास्टिक की टीम प्रतियोगिता में कितने जिम्नास्ट होते हैं? इसमें जो जिम्नास्ट होते हैं वो कितने होते हैं? देखिए 43, बिल्कुल 43 में आप लोग उत्तर अटेम्प्ट करिएगा, राइट आंसर से उत्तर आना चाहिए आपका। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न, करेक्ट आंसर आप सभी लोग अटेम्प्ट कीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर 43 बी ऑप्शन आप लोग का आ चुका है, बी ऑप्शन इसका सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। रिबन वाले उपकरण में सिर्फ रिबन का भार कितना होता है? जो रिबन वाले उपकरण है उसमें से सिर्फ रिबन का भार होता है वह कितना होता है? 20 ग्राम, 30 ग्राम, 35 ग्राम या फिर 40 ग्राम। तो इसका जो भार होता है ये होता है 35 ग्राम। सभी लोग एक कंटिन्यूटी के साथ में रिवीजन आप लोग करते रहिएगा, क्योंकि bpsc htet का एग्जाम आपका नेक्स्ट मंथ में होना है। इसकी तैयारी लगातार एक अच्छे कंपटीशन के लेवल के हिसाब से कीजिएगा, जितने लोग इसमें फॉर्म फिल किए हुए हैं और तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि समय कभी वापस नहीं आता, इस चीज़ को आप लोग ध्यान रखिएगा। भले ही आपकी जॉब बिहार में अभी लग जाए, आप पहले कहीं जॉब पाइए, ये कोशिश रहनी चाहिए कि आप जो फॉर्म फिल किए इसको क्रैक करना है, इस हिसाब से तैयारी कीजिएगा।
राइट आंसर 44 का हो जाता है यहाँ पे आपकी स्क्रीन पर सी उत्तर होगा इसका 35 ग्राम। सिंक्रोनाइज्ड ट्रैम्पोलिन के लिए प्रदर्शन क्षेत्र की लंबाई बताना है, इसकी लंबाई कितनी होती है? इसकी लंबाई होगी 15 मीटर, 55 मीटर, 33 मीटर या फिर 35 मीटर। सिंक्रोनाइज्ड ट्रैम्पोलिन के लिए प्रदर्शन क्षेत्र जो है इसकी लंबाई बताना है आपको 45। तो ये हो जाता है आपका सही आंसर, आप लोगों ने अटेम्प्ट किया ए उत्तर से रिलेटेड है, A option correct answer. Next question पे मूव करते हैं। सिंक्रोनाइज्ड ट्रैम्पोलिन के लिए प्रदर्शन क्षेत्र की चौड़ाई बता दीजिएगा। इसके लिए जो प्रदर्शन क्षेत्र इसकी जो चौड़ाई होती है वह 44 मीटर होती है, 43 मीटर होती है, 15 मीटर होती है या फिर 33 मीटर है। क्वेश्चंस का लेवल जो आपने देखा 1 से लगा के अभी तक के बिल्कुल 210 क्वेश्चंस आपके रहेंगे और 210 में से 210 क्वेश्चन बहुत बेहतरीन है। आप सभी लोगों की तैयारी बेहतरीन है और इन क्वेश्चंस को आप लोग रिपीट अवश्य कीजिएगा। सी ऑप्शन इसका सही आंसर हो जाता है यहाँ पे 46 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंक्रोनाइज्ड ट्रैम्पोलिन के लिए हॉल की छत की ऊंचाई बताना है। ये जो हॉल की छत होती इसकी ऊंचाई कितनी होगी? 10 से 12 मीटर, 22 से 34 मीटर, 34 से 36 मीटर या फिर 44 से 58 मीटर। 47 में आपका आंसर आ रहा है 10 से 12 मीटर, ए ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ट्रैम्पोलिन जिम्नास्टिक में प्रतियोगिताओं को कितने प्रकार में बांटा गया है? इसमें जो प्रतियोगिताएं हैं इनको कितने टाइप्स में पार्ट डिवाइड किया गया है? 3, 5, 2 या फिर 6, कितने प्रकार में बांटा गया है? सभी लोग अपना आंसर अटेम्प्ट कीजिएगा। अगर physical education की तैयारी करना है तो चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि किसी भी स्टेट से आप बिलोंग करते हो अगर तैयारी आपकी बेहतरीन होती है और चैनल के माध्यम से अगर आप जुड़े हुए हैं, लगातार तैयारी करें तो कहीं ना कहीं आपको एक बेनिफिट अवश्य मिलेगा एग्जाम्स में। ए ऑप्शन इसका सही आंसर है, ए उत्तर राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ट्रम्पलिन ट्रम्बलिन ट्रैम्पोलिन प्रदर्शन क्षेत्र की लंबाई बताइए। उनचास, 45 मीटर, 55 मीटर, 66 मीटर या फिर डी ऑप्शन है 77 मीटर। उनचास में आप लोगों का आंसर सभी लोग अटेम्प्ट कर रहे हैं यहाँ पे ए ऑप्शन, ए उत्तर इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, ट्रैम्पलिन ट्रैम्पोलिन प्रदर्शन क्षेत्र की चौड़ाई कितनी होती है? इसकी चौड़ाई आप लोग बताएंगे 44, 5, 33 या फिर 38 मीटर। 50 नंबर, 50 में आप लोगों का आंसर है 5 मीटर से रिलेट करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। एक्रोबेटिक जिम्नास्टिक के लिए हॉल की छत जो है इसकी ऊंचाई बताना है, ये कितनी होती है? 5 से 8 मीटर होती है, 8 से 10 मीटर होती है, 7 से 12 मीटर या फिर 5 से 10 मीटर। 51, इक्यावन क्वेश्चन नंबर। तो ये ऊंचाई कितनी होती है? 8 से 10 मीटर होती है। बी ऑप्शन इसका सही आंसर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। एरोबिक जिम्नास्टिक के लिए छत की ऊंचाई बताइएगा। जो एरोबिक जिम्नास्टिक है इसके लिए छत की जो ऊंचाई होती है वह कितनी होती है? 10 से 12 मीटर, 10 से 15 मीटर, 15 से 20 मीटर या फिर 8 से 15 मीटर। एरोबिक जिम्नास्टिक के लिए छत की ऊंचाई, इसकी ऊंचाई कितनी हो जाएगी? ये होगी 10 से 12 मीटर। ए ऑप्शन इस प्रश्न में आपका आ रहा है उत्तर करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। रिदमिक जिम्नास्टिक के लिए हॉल की जो छत होती है इसकी ऊंचाई कितनी होनी चाहिए? इसकी ऊंचाई कितनी होनी चाहिए? देखिए 8 से 10 मीटर होनी चाहिए, 8 से 15 मीटर, 10 से 12 मीटर, 15 से 20 मीटर। क्वेश्चन नंबर 53, बिल्कुल सभी लोग आंसर अटेम्प्ट करेंगे और इसका सही आंसर जो आप लोग का हो जाएगा यहाँ पे ए ऑप्शन हो जाएगा 8 से 10 मीटर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है पुरुषों के आर्टिस्टिक जिम्नास्टिक के लिए छत की ऊंचाई बताना है कि 54 नंबर प्रश्न में आपका क्या आंसर होगा। यहाँ पे आप लोग का आंसर आ चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है महिलाओं के लिए आर्टिस्टिक जिम्नास्टिक के लिए छत की ऊंचाई कितनी होती है? तो इस क्वेश्चन में आप लोग सही उत्तर अटेम्प्ट कीजिएगा कि 55 और 56 नंबर एक दूसरे से जुड़े हुए प्रश्न हैं। हाँ, 56 अलग होगा, 55 आप लोग देख लीजिएगा। ये होता है 8 से 10 मीटर, बी ऑप्शन इस प्रश्न का सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करेंगे। बॉक्सिंग के मैदान को क्या कहा जाता है? जो बॉक्सिंग का मैदान है इसको क्या कहा जाता है, इसको क्या बोलते हैं? रिंग बोलते हैं, रिंक बोलते हैं, कोर्ट बोलते हैं या फिर फील्ड बोलते हैं। बॉक्सिंग के मैदान को क्या कहा जाता है, इसको क्या बोलते हैं? एग्जैक्ट ए ऑप्शन आप लोग का सही आंसर है। यहाँ पे ए उत्तर से रिलेट कर जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? बॉक्सिंग के मैदान के रिंग की लंबाई बताइएगा। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसकी लंबाई कितनी होगी? और जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं वो सभी आपको प्रोवाइड किए जा रहे हैं।
क्वेश्चन नंबर 57 बताइए। सत्तावन में आपका आंसर है ए, यहाँ पर 20 फीट से रिलेटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, बॉक्सिंग के मैदान रिंग की चौड़ाई कितनी होती है? जो बॉक्सिंग का मैदान रिंग है इसकी जो चौड़ाई होती है 20 फीट होती है, 33 फीट होती है, 22 फीट होती है या फिर 55 फीट होती है। 58 देख लीजिए, इसका आंसर आप लोगों का जो होना चाहिए वह किस उत्तर से रिलेट करेगा। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। राइट आंसर हो जाएगा 20 फीट, इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है उनसठ नंबर, रिंग की ऊंचाई कितनी होती है? जो रिंग है इसकी ऊंचाई कितनी होगी? 3 फीट होगी, 6 फीट होगी, 6 मीटर होगी, 1 मीटर या फिर 5 फीट। देखिए जबरदस्त प्रश्न है, सही आंसर से रिलेट करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। रिंग के रस्से प्लेटफॉर्म के अंदर रहते हैं, ये कि 1 फीट, 2 फीट, 1.5 फीट या फिर 3 फीट। 1.5 फीट से रिलेटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय एमेच्योर कुश्ती संघ की स्थापना की बात करेंगे तो ये आप लोगों का आंसर कई बार आ चुका है, प्रैक्टिस सेट्स में भी दिया गया है और साथ साथ में लाइव क्लास में भी दिया जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुश्ती को ओलंपिक खेलों में कब शामिल किया गया? इस क्वेश्चन को आप लोग बिल्कुल स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा और आंसर सभी को पता होगा। बिल्कुल 1918, 96, 1908 या फिर 1904। क्वेश्चन नंबर 62, तो यहाँ पे आप लोग का हो जाएगा 62 में राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। कुश्ती में प्रथम आपका जो राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार है, इसमें राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार का जो नाम परिवर्तित किया गया था ये आपका कौन सा है? मेजर ध्यानचंद अवार्ड। बिल्कुल 25 लाख इसमें पुरस्कार राशि है। ये बताइएगा किसको दिया गया? केडी जाधव, सुशील कुमार, सज्जन सिंह या फिर उदय सिंह। तो ये जो प्रदान किया गया था सुशील कुमार को प्रदान किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। स्टिकर्स शब्द किस खेल से संबंधित है? जो स्टिकर्स शब्द है ये कौन से खेल से संबंधित है, किससे रिलेटेड है? बिल्कुल बहुत इंपॉर्टेंट है, सभी लोग अपनी स्कोरिंग करते रहिएगा कि जो भी आपको मैराथन वीडियो आज दिया जा रहा है इसमें कितने प्रश्न आपके सही होते हैं। उत्तर हो जाएगा यहाँ पे कुश्ती से रिलेट करेगा, डी ऑप्शन इस प्रश्न का राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रैडल शब्द किस खेल से संबंधित है? जो क्रैडल शब्द है यह कौन से खेल से रिलेटेड है?
हॉकी, फुटबॉल, कुश्ती या फिर कबड्डी। 65, पैंसठ नंबर प्रश्न, सभी की स्कोरिंग बहुत बेहतरीन है। बिल्कुल A option, B option, C option, D option. OMR sheet पे आपको एक आंसर अटेम्प्ट करना है, इसमें से कौन सा उत्तर होगा? तो बिल्कुल आपका सी उत्तर हो जाएगा, कुश्ती से रिलेट करेगा। क्रैडल शब्दावली जो है ये कुश्ती से रिलेटेड है, आपका सी ऑप्शन इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, डॉग फॉल शब्द किस खेल से संबंधित है? इस शब्दावली को बताइएगा ये कौन से खेल से रिलेटेड है। और जो भी स्टूडेंट पेड ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं ज्वाइन कर सकते हैं, इसी नंबर पर आप लोग कांटेक्ट करके फोन पे, गूगल पे, अमेजन पे, पेटीएम अकाउंट पे, व्हाट्सअप पेमेंट या फिर किसी अन्य के माध्यम से भी आप पेमेंट करके स्क्रीनशॉट सेंड करके ग्रुप से ज्वाइन हो सकते हैं। बहुत से स्टूडेंट्स के मोबाइल में ये नंबर ऑलरेडी फीड है, आप लोग एग्जाम्स डेट का वेट कर रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 66 है, राइट आंसर जो हो जाता है इसमें कुश्ती से रिलेट करेगा, बिल्कुल सी ऑप्शन इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आबस्टिकल्स शब्दावली ये कौन से खेल से संबंधित है? ये कौन से खेल से रिलेटेड है? कुश्ती, खो खो, दोनों या फिर इनमें से कोई नहीं? बताइए। तो ये रिलेट करता है कुश्ती से। नेक्स्ट क्वेश्चन है 68, बिल्कुल सभी लोग आंसर अटेम्प्ट करेंगे, इसमें आपका उत्तर कौन सा हो जाएगा? 1905 सभी लोग अटेम्प्ट किए हैं। कुश्ती में एक राउंड का समय बताना है, 4 मिनट, 2.5 मिनट, 3 मिनट या फिर डी ऑप्शन है 2 मिनट। उनहत्तर, बिल्कुल मैराथन वीडियो में आप लोग अपना स्कोर कीजिएगा कि कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं। बिल्कुल आप लोग जो लाइव क्लास डेली अटेम्प्ट करते हैं उसमें स्कोरिंग बहुत बेहतरीन रहती है और सभी लोगों की तैयारी भी बेहतरीन चल रही है। कुश्ती में एक राउंड का समय बताना है, ये कितना होगा? 3 मिनट से रिलेट करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 70, एक राउंड के बाद कितना मध्यांतर दिया जाता है? जो एक राउंड होता है उसके बाद जो मध्यांतर दिया जाता है वह कितना दिया जाता है? 20 सेकंड का दिया जाता है, 10 सेकंड का मध्यांतर दिया जाता है, 40 सेकंड या फिर डी उत्तर है 30 सेकंड। देखिए एक राउंड के बाद कितना मध्यांतर दिया जाता है? 20 सेकंड, 10 सेकंड, 40 सेकंड या फिर 30 सेकंड। 70 में आप लोगों का आंसर यहाँ पे होना चाहिए कौन सा ऑप्शन?
तो ये जो मध्यांतर दिया जाता है थर्टी सेकेंड्स का दिया जाता है। डी ऑप्शन इस प्रश्न का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जूडो का जन्मदाता देश है। जूडो का जन्मदाता देश कौन सा है? फ्रांस, यूनान, जापान या फिर चीन? ये इजी क्वेश्चन। अभी तक आपने इकहत्तर प्रश्न पढ़े हैं, इकहत्तर में से सबसे आसान प्रश्न आपका सी ऑप्शन सभी लोगों ने अटेम्प्ट किया है, जापान से रिलेटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जूडो खेल की स्थापना बताइए। जो जूडो का गेम है इसकी जो स्थापना हुई थी ये कौन से सन में हुई थी? अठारह सौ चौरासी में हुई थी, अठारह सौ तिरासी में हुई थी, अठारह सौ बयासी या फिर डी ऑप्शन है अठारह सौ इक्यासी में हुई। क्वेश्चन नंबर 72, जूडो का खेल जो है इसकी स्थापना ये हुई थी अठारह सौ बयासी में। सी प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है? जूडो किस देश का राष्ट्रीय खेल है? जूडो जो है ये कौन से देश का राष्ट्रीय खेल है? चीन, जापान, नेपाल, इटली। देखिएगा तो जूडो जो है जापान से रिलेट करता है, अभी आप लोगों ने पढ़ लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। इंटरनेशनल जूडो फेडरेशन की स्थापना कब हुई? जो इंटरनेशनल जूडो फेडरेशन है इसकी स्थापना कब हुई थी? मैराथन वीडियो के अंतर्गत आपकी स्क्रीन पर है 74 क्वेश्चन नंबर। इसमें आप लोग राइट आंसर अटेम्प्ट कीजिएगा कि सही उत्तर क्या होगा। इसके पहले के वीडियोस के लिए आप लोग यूट्यूब पर सर्च कीजिएगा physical education by Pankaj sir, practice sets marathon videos का लिंक आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, वहां से आप लोग उनका रिवीजन कर सकते हैं। टॉप 20, टॉप 30, 40, 50 की CLASSES भी आपको मिल जाएंगी, वो भी CLASSES आप लोग वहां से रिपीट कर सकते हैं। चौहत्तर नंबर का ए ऑप्शन है 1951। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। जूडो फेडरेशन ऑफ इंडिया की स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना कब हुई थी? 1963 में हुई थी, 1964 में हुई थी, 1965 या फिर 1966 में इसकी स्थापना हुई थी। जूडो फेडरेशन ऑफ इंडिया, देखिएगा जूडो फेडरेशन ऑफ इंडिया की बात करते हैं तो इसकी स्थापना कौन से सन में हुई थी? क्या आंसर आ रहा है सभी का? ए ऑप्शन से रिलेट करेंगे क्या? जूडो फेडरेशन ऑफ इंडिया की बात करेंगे तो ये हो जाएगा आप लोगों का यहाँ पे 1965, सी ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। जूडो में चैंपियन एरिया जो है कम से कम कितने मीटर का होना चाहिए? ये जो एरिया होना चाहिए कितने मीटर का मिनिमम होना चाहिए? बिल्कुल छिहत्तर में देखते हैं कितने लोगों का आंसर आता है। ये थोड़ा सा नया क्वेश्चन है, ऑलरेडी आप लोग क्विज में पढ़ चुके हैं इसको।
हाँ, छिहत्तर नंबर में आपका बी ऑप्शन होगा, फोर्टीन इंटू फोर्टीन से रिलेट करता है, बी ऑप्शन इस प्रश्न का राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जूडो के प्लेटफॉर्म के गद्दे की ऊंचाई बताइएगा कितनी होती है। जूडो का जो प्लेटफॉर्म होता है इसके गद्दे की ऊंचाई जो होती है 55 सेंटीमीटर होती है, 40 सेंटीमीटर होती है, या फिर आपका सी और डी दिए हुआ है 50 और 60 सेंटीमीटर। चारों ऑप्शन में से आप लोग अटेम्प्ट कीजिए कि आपका उत्तर जो होगा यहाँ पे कौन सा हो सकता है, ए बी सी या फिर डी ऑप्शन इसमें राइट आंसर है। 77 में आप लोग उत्तर जल्दी से अटेम्प्ट कीजिएगा कि इस प्रश्न में आपका आंसर किस ऑप्शन से रिलेटेड है। बहुत जबरदस्त और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। इसमें हो जाएगा आपका 50 सेंटीमीटर, सी ऑप्शन इसमें सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, जूडो में पुरुषों के लिए कितना समय होता है? तो जूडो में जो पुरुषों के लिए टाइमिंग होती है वो कितनी होती है? 3 मिनट, 4 मिनट, 5 मिनट या फिर 6 मिनट। 78 बताइएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये टाइमिंग की बात करते हैं तो 5 मिनट से रिलेटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं, यहाँ 79 है, इसमें जूडो में महिलाओं के लिए कितना समय होता है? 3 मिनट, 4 मिनट, 5 मिनट या फिर 6 मिनट। क्वेश्चन नंबर 79 में सभी लोग आंसर अटेम्प्ट करेंगे और सही उत्तर से आंसर अटेम्प्ट कीजिएगा। राइट आंसर यहां पे कौन सा हो सकता है? बिल्कुल जूडो में महिलाओं के लिए जो कितना समय होता है तो यह होता है 4 मिनट का समय। यहां पे बी ऑप्शन से रिलेट करेगा, बी उत्तर इसका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे, जूडो मैट पर कितने जज होते हैं? तो जूडो मैट जो होता है इस पर कितने जज होते हैं? एक जज होता है, 2 होते हैं, 3 होते हैं या फिर 4 जज होते हैं। यहां पे जो जजेस की संख्या होती है सभी के आंसर से रिलेट करता है ए ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें आपकी जूरी बताना कितने होते हैं, बताइएगा। 81, बिल्कुल पेमेंट आप लोग इसी नंबर पर कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 81 में आप लोगों का आंसर 4, 3, 2 या फिर 1, तो यहाँ पे आंसर आप लोग का हो जाएगा डी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे, जूडो को सैफ खेलों में फर्स्ट टाइम कब शामिल किया गया? इसको जो सैफ खेल हैं उसमें फर्स्ट टाइम जब शामिल किया गया था वो कौन से सन में शामिल किया गया था? नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, जूडो में सेफ्टी एरिया कितने मीटर का होता है? जो सेफ्टी एरिया होता है जूडो में वह कितने मीटर का होता है? 2, 3, 4, 5 मीटर। देखिए 83, तिरासी, तो ये होता है आपका बी ऑप्शन यहाँ पे सही आंसर से रिलेट करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया, जूडो मैट पर लगे टेप की लंबाई बताइएगा। तो जूडो का जो होता है मैट होता है उस पर लगा हुआ जो टेप की लंबाई होती वह कितनी होती है? देखिए बिल्कुल जो प्रैक्टिस सेट और जो मैराथन वीडियोस आपको दिए जा रहे हैं इनका रिवीजन आप लोग करते रहिएगा। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न, सही ऑप्शन इसमें आप लोग अटेम्प्ट कीजिए। 84 एग्जैक्ट डी ऑप्शन से रिलेट करेगा, 50 सेंटीमीटर से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं, जूडो प्लेटफॉर्म की ऊंचाई जमीन से कितनी ऊपर होती है? तो जूडो प्लेटफॉर्म जो है इसकी ऊंचाई जमीन से कितनी ऊपर होती है? तो ये होता है आपका यहाँ पे आंसर हो जाता है A option, B option, C या फिर डी ऑप्शन। राइट उत्तर हो जाएगा 50 सेंटीमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे, NIS पटियाला कोर्स में जूडो कब शामिल किया गया? जो NIS पटियाला कोर्स है इसमें जो जूडो शामिल किया गया था ये कब शामिल किया गया था बताइए? 1970 में शामिल किया गया था, 1975, 1976 या फिर 1977। 86 एग्जैक्ट आंसर आप लोगों का हो जाता है यहाँ पे डी उत्तर, 1977 में शामिल किया गया था जूडो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जूडो में निर्णायक को क्या कहते हैं? जूडो में जो निर्णायक होता है उसको क्या बोलते हैं? सुसिन बोलते हैं, जूडोका बोलते हैं, जूडोगी बोलते हैं या फिर इनमें से सभी? बोलिए, जूडो में निर्णायक को क्या कहते हैं? 87, तो ये होता है सुसिन, यानी कि जूडो में निर्णायक जो होता है ए ऑप्शन से रिलेट करता है, ए उत्तर इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है 88, जूडो महिला वर्ग में कितने भार वर्ग होते हैं? तो जूडो जो महिला वर्ग है उसमें कितने भार वर्ग होते हैं? 5, 9, 8 या फिर 7। देखिए 88 में 5 होते हैं, 9 होते हैं, 8 होते हैं या फिर आपका डी ऑप्शन है 7 होते हैं।
तो अट्ठासी में हो जाएगा यहाँ पर सात भार वर्ग होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है 89। बिल्कुल मैराथन वीडियो में आपके 200 प्लस क्वेश्चंस हैं, इन क्वेश्चंस का रिवीजन आप सभी लोग अवश्य कीजिएगा। नवासी नंबर प्रश्न में आप लोगों का आंसर जो आ रहा है, भारत की पहली राष्ट्रीय जूडो प्रतियोगिता कब हुई? इसकी जो पहली प्रतियोगिता हुई थी जूडो की वो कौन से सन में हुई थी? उन्नीस सौ छियासठ में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करेंगे, भारत की पहली राष्ट्रीय जूडो प्रतियोगिता कहाँ आयोजित की गई? इसका जो आयोजन किया गया था तो ये कहाँ पर आयोजित किया गया था? दिल्ली, मुंबई, हैदराबाद या फिर चेन्नई? भारत की पहली राष्ट्रीय जूडो प्रतियोगिता तो ये आयोजित की गई थी हैदराबाद में। अभी आप लोगों ने कल के लाइव क्लास में ये क्वेश्चन देखा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बॉक्सिंग में रेफरी कितने होते हैं? इसमें जो रेफरी होते हैं वो कितने होंगे? थ्री फोर टू वन। देखिए 91, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। बिल्कुल एक कंटिन्यूटी आप लोग की जो बनी हुई है, इसी कंटिन्यूटी के तहत आप लोग को तैयारी करनी है। राइट आंसर आप लोगों का यहाँ पे कौन सा ऑप्शन है? डी उत्तर से रिलेट करता है ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बॉक्सिंग में कितने जज होते हैं? इसमें जो जजों की संख्या होती है वह कितनी होती है? पाँच, चार, तीन या फिर सात? सभी लोग आंसर अपना देखिएगा कि इस प्रश्न में जो उत्तर होगा बॉक्सिंग में कितने जजेस होते हैं, तो वो कौन से ऑप्शन से आप उत्तर रिलेट करेंगे। 92 क्वेश्चन नंबर में ए ऑप्शन है, बी ऑप्शन है, सी है या फिर डी उत्तर है। राइट आंसर आप सभी का होना चाहिए। तो बॉक्सिंग में जजेस की बात करेंगे तो ए ऑप्शन से रिलेट करेगा, पांच हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, नॉक डाउन्स नामक टर्मिनोलॉजी किस खेल में प्रयोग होती है? जो नॉकडाउन्स नामक टर्मिनोलॉजी है वो कौन से खेल में प्रयोग होती है? गोल्फ, स्नूकर, बॉक्सिंग या फिर billiards. Question number 93 option आपकी स्क्रीन पर आना चाहिए, बिल्कुल सही उत्तर अटेम्प्ट कीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। नॉकडाउन्स नामक टर्मिनोलॉजी किस खेल में प्रयोग की जाती है? तो ये प्रयोग होती है बॉक्सिंग में। सी ऑप्शन इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, light bantam weight category boxing में किस वर्ग के लिए होती है? जो ये कैटेगरी होती है कौन से वर्ग के लिए होती है? बिल्कुल 210 प्रश्नों की आपकी ये सीरीज है, आंसर्स आपके बिल्कुल करेक्ट होने चाहिए। 94 में आप लोगों का आंसर जो आ रहा है यहाँ पे किस ऑप्शन से रिलेट करेगा? पुरुष, महिला, ए व बी दोनों या फिर इनमें से कोई नहीं। चौरानबे में बी ऑप्शन आप लोग की स्क्रीन पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पिमवेट कैटेगरी बॉक्सिंग में किस वर्ग के लिए होती है? ये कौन से वर्ग के लिए होती है? पंचानबे क्वेश्चन नंबर।
बिल्कुल बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम की दृष्टि से। देखिएगा ए ऑप्शन आप लोगों का यहां पे आंसर आ चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ रिंगो, रिंग जो होती है रस्सों की कितनी संख्या होती है? रिंग में जो रस्सों की संख्या होती है ये दो या तीन, एक या दो, चार या पांच या फिर तीन या चार। क्वेश्चन नंबर 96 आंसर आपकी स्क्रीन पर है। यहाँ पे डी ऑप्शन है, तीन या चार से रिलेटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन है रस्सों का व्यास बताना है आपको। जो रस्सों का व्यास होता है वह कितना होता है? बिल्कुल इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। एग्जाम्स अगर दिसंबर में आपके दो हो रहे हैं htet और bpsc, तो उनके लिए आपकी प्रिपरेशन कंप्लीट होनी चाहिए। और साथ में UP tgt, LT grade, Rajasthan PTI grade second, grade third, MP वर्ग दो, वर्ग तीन के लिए भी आप लोग प्रिपरेशन करिएगा। उत्तराखंड एलटी ग्रेड के अभ्यर्थी भी तैयारी करते रहें। यहाँ पे आंसर हो जो हो जाएगा आप सभी लोगों का करेक्ट आंसर से रिलेट करता है ए ऑप्शन फाइव सेंटीमीटर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है ग्लव्स का भार कितना होता है? जो ग्लव्स हैं इनका भार कितना होता है? बारह औंस, बीस औंस, तेरह औंस या फिर दस औंस। नाइनटी एट, जल्दी से आंसर्स आप लोग अटेम्प्ट कीजिएगा। नाइनटी एट में आंसर आप लोग का आ चुका है। यहाँ पे उत्तर जो हो जाएगा डी ऑप्शन से रिलेट करता है, डी उत्तर इसका आंसर बिल्कुल सही आंसर है। और इसके पहले के वीडियोस के लिए आप लोग प्लेलिस्ट में अवश्य क्वेश्चंस का एक बार रिवीजन कर लीजिएगा, वहाँ से प्लेलिस्ट पूरा पूरा आप देख लीजिएगा, हो सकता है वहाँ से भी आप लोगों को एग्जाम में बेनिफिट मिल सके। बिल्कुल नाइन्टी नाइन कबड्डी, गोल्फ, बॉक्सिंग, बिलियर्ड्स, तो ये हो जाएगा आपका सी ऑप्शन बॉक्सिंग से रिलेटेड है। और आज की इस वीडियो का हंड्रेड नंबर का क्वेश्चन है। अभी आपके दो सौ दस क्वेश्चंस आपको प्रोवाइड किए जाने। फर्स्ट पार्ट में आपके हंड्रेड क्वेश्चंस आप लोग की स्क्रीन पर। राइट आंसर देखिएगा इसमें क्या होगा, बहुत इंपॉर्टेंट ए ऑप्शन इस प्रश्न का सही आंसर है, ए उत्तर करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है वन हंड्रेड वन। इसमें अभी आप फर्स्ट पार्ट में देखिएगा हंड्रेड में से आपके एग्जैक्टली कितने क्वेश्चंस करेक्ट हुए हैं। क्वेश्चन नंबर वन हंड्रेड वन practiceset में आप लोग के जो क्वेश्चन है बहुत इंपॉर्टेंट हैं। राइट आंसर आप लोग अटेम्प्ट कीजिएगा। वन हंड्रेड वन में आईबीएफ की स्थापना कब हुई थी? जी इसकी स्थापना हुई थी नाइनटीन फिफ्टी, नाइनटीन एटी, नाइनटीन फिफ्टी थ्री या फिर नाइनटीन सेवेंटी टू में। राइट आंसर आप लोग अटेम्प्ट कीजिएगा कि यहां पे जो उत्तर है आपको वन हंड्रेड वन में किस ऑप्शन से रिलेट करता है। आपने हंड्रेड क्वेश्चंस ऑलरेडी अटेम्प्ट कर लिए हैं, ये आपके जो वन हंड्रेड टेन क्वेश्चंस बचे हैं ये हैं आपके स्क्रीन पर। सी ऑप्शन आपका मैराथन वीडियो का यहां पे 101 में हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। रिंग का आकार कैसा होता है? जो रिंग है इसका जो आकार होता है वह कैसा होता है? गोल होता है, आयताकार होता है, वर्गाकार होता है, या फिर डी ऑप्शन दिया हुआ है अंडाकार होता है। देखिए 102 प्रश्न में आप लोगों का जो आंसर है ये राइट आंसर से रिलेट करना चाहिए और बहुत ही आसान प्रश्न है, सही उत्तर आप लोग अटेम्प्ट कीजिए। ए बी सी या आपकी स्क्रीन पर डी उत्तर इसका राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन से पहले आप लोग आंसर अटेम्प्ट कीजिएगा और जिस तरीके से आप लोग का रिवीजन चल रहा बस इसी रिवीजन को आप लोग एक से दो बार कंप्लीट करते रहिएगा, बहुत बेहतरीन तैयारी आप लोग की कंप्लीट होती जाएगी। 102 है, सी ऑप्शन वर्गाकार से रिलेटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। रिंग के कैनवास का रंग कौन सा होता है? जो रिंग का कैनवास है इसका जो कलर होता है वह कैसा होता है? हरा होता है, लाल होता है, नीला होता है या फिर सफेद होता है। और जितने भी स्टूडेंट चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें, क्योंकि चैनल पे आप लोगों के लिए जो सीरीज, जो भी प्रैक्टिस है, जो भी मैराथन वीडियो लाया जाता है, बहुत बेहतरीन क्वेश्चंस का कलेक्शन वहां पे प्रोवाइड किया जाता है। 103 में आप लोगों का आंसर हो जाता है यहां पे सी ऑप्शन नीला से रिलेट करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। एक मानक रिंग में कितने रस्से होते हैं? जो एक मानक रिंग है इसमें जो रस्सों की संख्या होती है वह 4, 3, 5 या फिर 6। देखिएगा उत्तर इसमें आपका अटेम्प्ट होगा कौन सा, बिल्कुल सही ऑप्शन आपका आना चाहिए। एक मानक रिंग में कितने रस्से होते हैं? जो मानक रिंग है उसमें जो रस्से होंगे वो कितने होंगे? सभी लोग आंसर अटेम्प्ट कीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। इसमें हो जाएंगे आपके ए ऑप्शन है, 4 रस्से होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। रिंग के हिस्से किस रंग के होते हैं? जो रिंग है इसके जो हिस्से होंगे वो कौन से कलर के होंगे? हरा, सफेद, लाल या फिर पीला। 125, बिल्कुल सभी लोग आंसर अटेम्प्ट कर रहे हैं और बिल्कुल सही उत्तर आप लोग का है। देखिएगा ये हो जाएगा यहां पे बी ऑप्शन से रिलेट करेगा, बी उत्तर इसका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। बॉक्सिंग के रिंग में प्रतियोगिता के लिए कौन से दो रंग होते हैं? जो बॉक्सिंग का रिंग है इसमें जो प्रतियोगिता है उसके लिए जो दो रंग होते हैं वो कौन से होते हैं? नीला लाल होता है, सफेद लाल होता है, सफेद नीला होता है या फिर पीला काला होता है। तो क्वेश्चन नंबर जो आप लोग देख रहे हैं तो इसमें आप लोगों का आंसर आपको अटेम्प्ट करना है।
106 क्वेश्चन नंबर में आप लोग का आंसर जो अटेम्प्ट हो रहा है बिल्कुल सही उत्तर आपने अटेम्प्ट किया है। ए ऑप्शन इस प्रश्न का राइट आंसर है, ए उत्तर करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। लाल कोने वाले खिलाड़ी का जो हेडगार्ड होता है वह किस रंग का होता है? जो लाल कोने वाले खिलाड़ी का हेडगार्ड होगा वह कौन से रंग का होता है? देखिए इसमें आप लोगों की स्कोरिंग क्या रहने वाली है। बिल्कुल मैराथन वीडियो, टोटल 200 क्वेश्चंस हैं और आपके यहाँ पे सेकंड पार्ट में क्वेश्चंस आपको प्रोवाइड किए जा रहे हैं। सही आंसर आप लोग की स्क्रीन पर आ चुका होगा और सही आंसर आपने अटेम्प्ट किया है अगर सी, डी, ए या फिर बी, तो क्या उत्तर आपका सही होगा? राइट आंसर हो जाएगा आपका बी ऑप्शन से रिलेटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, बॉक्सिंग रिंग के रस्सों की मोटाई कितनी होती है? जो बॉक्सिंग रिंग है इसके जो रस्से होते हैं उसकी मोटाई कितनी होती है? 4 सेंटीमीटर होती है, 3 सेंटीमीटर होती है, 5 सेंटीमीटर होती है या फिर डी ऑप्शन है 7 सेंटीमीटर। बॉक्सिंग रिंग के रस्सों की मोटाई बताना है आप लोग को। यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन आपका 4 सेंटीमीटर से रिलेट करता है, ए ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, बॉक्सिंग प्रतियोगिता के पर्यवेक्षक के बाएं हाथ की ओर कौन सा कोना रहता है? जो बॉक्सिंग प्रतियोगिता का पर्यवेक्षक है उसके बाएं हाथ की तरफ जो होता है वह कौन सा कोना रहता है? 109 बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, सभी लोग आंसर अटेम्प्ट कीजिएगा। सफेद, नीला, लाल या फिर पीला। क्वेश्चन नंबर 109 में आंसर आप लोग का क्या हो सकता है? बिल्कुल सभी लोग जो उत्तर अटेम्प्ट कर रहे हैं यहां पे लाल से अटेम्प्ट कर रहे हैं तो उत्तर हो जाएगा आपका सही answer C option right answer है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। रिंग के कितने ऊपर तक रस्से बंधे रहते हैं? जो रिंग है इसके कितने ऊपर तक रस्से बंधे रहते हैं? देखिए 110, ए, बी, सी या फिर डी। राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रिंग के रस्सों को आपस में कितनी दूरी रहती है, इसके बीच जो डिस्टेंस होती है वह कितनी होती है? 20 सेंटीमीटर होती है, 50 सेंटीमीटर होती है, 30 सेंटीमीटर होती है या फिर 25 सेंटीमीटर। 111 है। रिंग के रस्सों की जो आपस में दूरी होती है वह कितनी होगी? 111 में आपका आंसर हो जाता है यहाँ पे 20 सेंटीमीटर, 50 सेंटीमीटर, 30 सेंटीमीटर या फिर 25 सेंटीमीटर।
सी ऑप्शन है 30 सेंटीमीटर होती है, सी उत्तर इसमें सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बॉक्सिंग में जब कोई खिलाड़ी नॉकडाउन हो जाता है तो रेफरी कितनी गिनती गिनता है? इसमें जो रेफरी गिनती गिनता है कितनी गिनती गिनता है? 1 से 5 तक गिनती गिनता है, 1 से 8, 1 से 10 या फिर 2 से 10। 112। इसमें जो गिनती गिनता है वह 1 से 10 तक गिनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बॉक्सिंग के एक राउंड में अधिक से अधिक कितने 8 काउंट दिए जा सकते हैं? इसमें जो अधिकतम काउंट दिए जा सकते हैं 8 काउंट, वो कितने दिए जा सकते हैं? 3 8 काउंट दिए जा सकते हैं, 1, 5 या फिर 2। 113। सभी लोग आंसर अटेम्प्ट कीजिए। बिल्कुल इसी तरीके से आप लोग की तैयारी होनी चाहिए जिस तरीके से आपकी तैयारी चल रही है। 113 नंबर ए ऑप्शन इसमें सही आंसर है, राइट आंसर से रिलेटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, बॉक्सिंग में नॉकआउट को किस प्रतीक के द्वारा चिन्हित किया जाता है? जो बॉक्सिंग है इसमें जो नॉकआउट है इसको कौन से प्रतीक के द्वारा चिन्हित किया जाता है? चारों ऑप्शन में से आप लोग का एक उत्तर इसमें सही होगा। देखिए कौन सा उत्तर आप लोग सही करेंगे। 114 में सही आंसर आप लोग का हो जाएगा यहाँ पे राइट आंसर से रिलेटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुश्ती का जन्मदाता कौन सा देश है? जो कुश्ती है इसका जो जन्मदाता देश है वह कौन सा है? फ्रांस है, भारत है, अमेरिका है या फिर डी ऑप्शन है इंग्लैंड। कुश्ती का जन्मदाता कौन सा देश है? तो कुश्ती का जन्मदाता देश यहाँ पे कौन से ऑप्शन से रिलेट करेगा? नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बॉक्सिंग में फाउल बाउट के पश्चात जो है कितने समय के बाद खिलाड़ी प्रोटेस्ट कर सकता है? देखिए 116, बिल्कुल आप लोग 115 पे कुश्ती का जन्मदाता कौन सा देश है, इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर रहे हैं। सही आंसर आप लोग बताइएगा। 116 नंबर आप लोग अटेम्प्ट कीजिए। 5 मिनट, 2 मिनट, 6 मिनट या फिर 3 मिनट। सही आंसर हो जाएगा यहाँ पे 6 मिनट से रिलेट करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। कुश्ती में कितने निर्णायक होते हैं? अभी आपने जो इसके पहले की सीरीज चल रही थी उसमें ये क्वेश्चन देखा हुआ था, ये रिपीटेड क्वेश्चन यहाँ पे है। तो इसमें निर्णायक होते हैं या एक हो जाएगा। कुश्ती में प्रयुक्त होने वाले मैट का व्यास कितना होता है, ये भी क्वेश्चन आपका यहाँ पे रिपीटेड है। तो इसका जो व्यास होता है वो कितना होगा? 9 मीटर। इसमें कुश्ती के मैदान की लंबाई बताना है, ये कितनी होती है?
देखिए 12 मीटर, 14 मीटर, 17 मीटर या फिर 19 मीटर। बिल्कुल 12 मीटर से रिलेट करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, कुश्ती के मैदान की चौड़ाई कितनी होती है? जो कुश्ती का मैदान इसकी जो चौड़ाई होती है वह कितनी होती है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस प्रश्न का उत्तर आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि यहाँ पे जो 120 नंबर क्वेश्चन है इसका आंसर क्या होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। वॉलीबॉल खेल की खोज किसने की थी? जो वॉलीबॉल का गेम है इसकी जो खोज की गई थी जर्मनी, अमेरिका, फ्रांस या फिर कनाडा। 121 वॉलीबॉल खेल की खोज, तो इसकी जो खोज की थी ये अमेरिका ने की थी। यहाँ पे आंसर आपका हो जाता है बी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर क्या दिया हुआ है? विश्व की प्रथम वॉलीबॉल प्रतियोगिता कब हुई? जो विश्व की प्रथम वॉलीबॉल प्रतियोगिता है वह कब हुई? 1922 में हुई, 1920 में ही, सन 1900 या फिर इनमें से कोई नहीं? बताइए। राइट आंसर से रिलेट करना है सभी लोगों को उत्तर, और यहाँ पे सभी का आंसर जो हो जाएगा ए ऑप्शन इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, विश्व की प्रथम वॉलीबॉल प्रतियोगिता कहाँ आयोजित की गई? जो विश्व की प्रथम वॉलीबॉल प्रतियोगिता है इसका जो आयोजन किया गया न्यूयॉर्क, नई दिल्ली, कनाडा या फिर चीन। 123 बिल्कुल एक कॉन्टिन्यूटी के साथ में आप सभी लोग चैनल के साथ में जुड़े रहिएगा। और जिसको भी पेड ग्रुप ज्वाइन करना है, नया बैच से जुड़ना चाहते हैं physical education के लिए, तो इसी नंबर पर आप लोग पेमेंट 500 रुपीज़ का कर सकते हैं। फ़ोन पे, गूगल पे, अमेजन पे, पेटीएम अकाउंट पे, व्हाट्सअप पेमेंट या फिर किसी अन्य के माध्यम से भी आप पेमेंट करके स्क्रीनशॉट सेंड करके ग्रुप से ज्वाइन हो सकते हो और अपनी तैयारी को बहुत बेहतरीन तरीके से कंप्लीट कर सकते हैं। 123 का आंसर जो हो जाएगा यहाँ पे न्यूयॉर्क से रिलेट करता है, ए ऑप्शन इस प्रश्न का सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर 124, भारत में वॉलीबॉल की प्रथम प्रतियोगिता कब आयोजित की गई थी? जो भारत में वॉलीबॉल की प्रथम प्रतियोगिता आयोजित की गई थी वह कब आयोजित की गई थी? 1947, 1936, 1951 या फिर 1988 में। तो यहाँ जो वॉलीबॉल की फर्स्ट प्रतियोगिता आयोजित हुई थी ये कौन से सन में आयोजित हुई थी? 1936 में आयोजित की गई थी। इसका बी ऑप्शन इसमें राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करेंगे। भारत में वॉलीबॉल की प्रथम प्रतियोगिता कहाँ आयोजित की गई थी? अब ये बताइएगा कि इसकी जो प्रतियोगिता हुई थी वॉलीबॉल की, ये पहली प्रतियोगिता का आयोजन नई दिल्ली में हुआ, लाहौर में हुआ, कोलकाता या फिर पंजाब।
देखिएगा नई दिल्ली जितने भी लोग अटेम्प्ट कर रहे हैं आंसर हो जाएगा गलत। तो पहली जो प्रतियोगिता का आयोजन उस टाइम पे हुआ था ये लाहौर में हुआ था। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन का होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है physical education के लिए अगर जो भी स्टूडेंट तैयारी कर रहे हैं बिल्कुल कंटिन्यूटी बनाए रखिएगा। अंतरराष्ट्रीय वॉलीबॉल संघ जो है इसकी स्थापना कब हुई थी? अंतरराष्ट्रीय वॉलीबॉल संघ की स्थापना 1945, 1946, 1947 या फिर डी ऑप्शन है 1948। देखिएगा इसमें आपका क्या आंसर हो सकता है। वॉलीबॉल संघ की स्थापना ये कौन से सन में हुई? देखिए क्वेश्चन नंबर आपकी स्क्रीन पर 126, सभी के आंसर्स यहां पे राइट हो रहे हैं। बिल्कुल इसी कंटिन्यूटी को आप लोग बनाए रखिएगा एग्जाम तक। सी ऑप्शन है 1947 से रिलेट करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। अंतरराष्ट्रीय वॉलीबॉल संघ का मुख्यालय कहां पर है? जो अंतरराष्ट्रीय वॉलीबॉल संघ है इसका जो मुख्यालय है स्विट्जरलैंड, लंदन, इंग्लैंड या फिर चाइना। इसका मुख्यालय लुसाने स्विट्जरलैंड में। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करेंगे। वॉलीबॉल खेल के जन्मदाता कौन है? इसके जो जन्मदाता हैं वो कौन है? देखिए क्वेश्चंस का लेवल जो है आपके एग्जाम के अकॉर्डिंग है और तैयारी अगर आपकी बेहतरीन तभी होगी जब आप एक सिस्टमैटिक तरीके से अपनी तैयारी को कंप्लीट करेंगे, क्योंकि आप लोग भी जानते हैं कि प्राइवेट और गवर्नमेंट जॉब में कितना डिफरेंस है। बिल्कुल टाइम निकालिएगा, थोड़ा पढ़िएगा, लेकिन पढ़िएगा जरूर। वॉलीबॉल खेल के जन्मदाता कौन है? विलियम जी मॉर्गन है, एच जी मॉर्गन है, टी एस हॉस्टिड हैं या फिर इनमें से कोई नहीं। 128 में आप लोगों का आंसर राइट आना चाहिए। विलियम जी मॉर्गन होगा क्या? बिल्कुल ए ऑप्शन इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। वॉलीबॉल कोर्ट की कुल फ्री जोन सहित लंबाई कितनी होती है? कुल जो फ्री जोन सहित लंबाई होती है वह कितनी होती है? 129 में 30 मीटर होती है, 32 मीटर होती है, 44 मीटर या फिर 54 मीटर। 129 बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न।
एक सौ उनतीस हो जाएगा यहाँ पे 32 मीटर, इसका राइट आंसर है बी, उत्तर सही हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। वॉलीबॉल कोर्ट की कुल फ्री जोन सहित चौड़ाई बताना है। जो वॉलीबॉल कोर्ट की कुल फ्री जोन सहित चौड़ाई होती है वो 40 मीटर, पचपन मीटर, 19 मीटर या फिर डी ऑप्शन है 44 मीटर। 130 राइट आंसर से उत्तर आप लोग अटेम्प्ट कीजिए। 130 में सही आंसर हो जाएगा आपका 19 मीटर, सी ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। वॉलीबॉल खेल में बॉल पीकर्स कितने होते हैं? जो वॉलीबॉल का गेम होता है उसमें जो बॉल पीकर्स होते हैं वह कितने होते हैं? दो होते हैं, चार होते हैं, छह होते हैं या फिर आठ होते हैं। और सभी लोग अपनी तैयारी जारी रखिएगा। 125 क्वेश्चंस आपके यूपी tgt में रहेंगे। चार क्वेश्चन, चार मार्क्स का एक प्रश्न होगा, 500 का पूर्णांक होगा। 500 में आप लोगों का टारगेट बहुत बेहतरीन रहना चाहिए अगर आपको सिलेक्शन प्राप्त करना है, क्योंकि जब स्कोर आपका बेहतरीन होगा तभी आपका सिलेक्शन सुनिश्चित होगा। और जो भी स्टूडेंट bpsc के लिए वर्तमान में तैयारी कर रहे हैं या फिर htet की प्रिपरेशन कर रहे हैं, आप सभी का एग्ज़ाम नेक्स्ट मंथ जो दिसंबर आने वाला है उसमें होना है, इसलिए आप लोग अपनी तैयारी को बेहतरीन तरीके से रिपीट करते रहिएगा। और साथ साथ में जितने भी स्टूडेंट एलटी ग्रेड की तैयारी कर रहे हैं, राजस्थान की तैयारी कर रहे हैं, rpsc की, या फिर आप लोग तैयारी कर रहे हैं एमपी के लिए, या फिर आप लोग अगर प्रिपरेशन कर रहे हैं यूके यानी कि उत्तराखंड के लिए, तो सभी लोग एक कंटिन्यूटी जो आप लोग एक सिस्टमेटिक तरीका होता है उसके अकॉर्डिंग पढ़ते रहिएगा। आने वाले एग्जाम्स में सफलता सभी को अवश्य प्राप्त होगी। इस क्वेश्चन का आंसर आप लोगों का अगर आया है सी ऑप्शन, तो आप लोगों ने उत्तर सही अटेम्प्ट किया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं। वॉलीबॉल खेल में पोस्ट की ऊंचाई कितनी होती है? जो वॉलीबॉल खेल है इसमें जो पोस्ट की ऊंचाई होती है वह कितनी होती है? दो दशमलव पाँच पाँच मीटर होती है, दो दशमलव पाँच एक मीटर होती है, दो दशमलव पाँच जीरो मीटर होती है, या फिर डी ऑप्शन है दो दशमलव छः पाँच मीटर होती है। एक सौ बत्तीस क्वेश्चन नंबर में आपका आंसर क्या हो सकता है? वॉलीबॉल खेल में पोस्ट की ऊंचाई ये कितनी होगी? बिल्कुल सही आंसर आप लोग अटेम्प्ट कीजिएगा कि राइट आंसर यहां पे किस ऑप्शन से रिलेट करता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। डेली आप लोगों को प्रैक्टिस सेट दिया जा रहा है, मैराथन वीडियो भी मर्ज करके आपको दी जा रही है, इनका रिवीजन आप लोग करते रहिएगा। 2.55 मीटर से रिलेट करता है, ए ऑप्शन इसमें सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। वॉलीबॉल खेल में नेट के एक खाने की लंबाई बताना है कि जो एक खाना होता है उसकी लंबाई कितनी होती है। 10 मीटर होती है, 20 मीटर होती है, 30 मीटर होती है, या फिर डी ऑप्शन है 43 मीटर।
देखिए 133 क्वेश्चन है, राइट आंसर आप लोग अटेम्प्ट कीजिएगा। इस क्वेश्चन में आप किस ऑप्शन से रिलेट करेंगे? क्वेश्चन नंबर 133 आंसर आप लोगों का आना चाहिए बिल्कुल करेक्ट। 133 हो जाएगा, यहां पे आपका 10 मीटर से रिलेट करता है ए ऑप्शन इसमें राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। वॉलीबॉल खेल में नेट के एक खाने की चौड़ाई कितनी होता है? तो यहां पे वॉलीबॉल खेल है, इसमें जो नेट का एक खाना है इसकी चौड़ाई कितनी होती है? देखिए 20 मीटर, 10 मीटर, 40 मीटर या फिर डी ऑप्शन है चौवन मीटर। 134 क्वेश्चन नंबर 134 में आप लोगों का आंसर जो अटेम्प्ट हो रहा है ये किस ऑप्शन से रिलेट करता है, कौन सा ऑप्शन इसका राइट आंसर है? बहुत बेहतरीन प्रश्न है, सभी लोग अपना उत्तर अटेम्प्ट कीजिएगा। इसके पहले के वीडियो जिसने भी नहीं देखे यूट्यूब पर सर्च कीजिएगा physical education by pankaj sir, जो भी वीडियो जो भी पार्ट आप देखना चाहते हैं वहां से आप लोग सर्च करके देख सकते हैं। 134 का जो आंसर हो जाएगा 10 मीटर से रिलेट करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वॉलीबॉल खेल में नेट की लंबाई कितनी होती है? इसमें जो नेट की लंबाई होती है वह कितनी होती है? इसको आप लोग ध्यान से देखिएगा। 135 क्वेश्चन नंबर, इसमें जो राइट आंसर से उत्तर रिलेट करेगा वह कौन सा होगा? बिल्कुल सभी लोग उत्तर अपना अटेम्प्ट कीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। सही आंसर हो जाएगा 9.5 मीटर, यहां पे बी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है? वॉलीबॉल खेल में नेट की चौड़ाई कितनी होती है? जो वॉलीबॉल का खेल है इसमें जो नेट की चौड़ाई होती वह कितनी होती है? 1 मीटर, 4 मीटर, 6 मीटर या फिर 8 मीटर होती है। देखिएगा 136, बहुत जबरदस्त और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, सभी लोग अपना आंसर अटेम्प्ट कीजिएगा। राइट आंसर इसका किस ऑप्शन से रिलेट करता है? ए ऑप्शन आप लोग का इसका करेक्ट आंसर है। ए उत्तर 1 मीटर से रिलेट करेगा, A option right answer. Next question पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, वॉलीबॉल खेल में महिलाओं के लिए नेट की हाइट कितनी होती है? इसमें जो महिलाओं के लिए नेट की हाइट होती है वह कितनी होती है? 2.43 मीटर होती है, 2.24 मीटर होती है, या फिर आपकी स्क्रीन पर दिया हुआ है 2 मीटर, या फिर डी ऑप्शन है 2.40 मीटर। देखिए 137 सही ऑप्शन आप लोग का इस प्रश्न में कौन सा है? बहुत इंपॉर्टेंट, 2.43, 2.24, 2 मीटर या फिर 2.40 मीटर। 137 में आप लोग आंसर अटेम्प्ट करेंगे। बी ऑप्शन से रिलेट करेगा क्या?
बिल्कुल 2.24 मीटर से रिलेट करेगा बी ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। वॉलीबॉल खेल में पुरुषों के लिए नेट की हाइट कितनी होती है? नेट की जो हाइट होती है वह कितनी होती है? 2.24 मीटर, 2.43 मीटर, 2.22 मीटर या फिर डी उत्तर भी है 2.45 मीटर। वॉलीबॉल खेल में पुरुषों के लिए जो नेट की हाइट होती है वो बताइएगा। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आप लोग की स्क्रीन पर है, सभी लोगों के आंसर सही होने चाहिए। जो भी practiceset mairathan वीडियो दिया जा रहा है रिवीजन करते रहिएगा। हो सकता है आने वाले एग्जाम जो bpsc, htet, UP tgt, UP LT grade है, उत्तराखंड एलटी ग्रेड है, इन एग्जाम्स में आपको यहां से कोई ना कोई क्वेश्चंस मिल सके और आप लोग का एग्जाम क्रैक हो और आप लोग को बेनिफिट हो सके आपकी स्कोरिंग को इंक्रीज करने में। 138 में आंसर हो जाता है 2.43 मीटर से रिलेट करेगा, बी ऑप्शन इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। वॉलीबॉल के कोर्ट की लंबाई कितनी होती है? जो वॉलीबॉल का कोर्ट है इसकी जो लंबाई होती है वह कितनी होती है? 9 मीटर होती है, 28 मीटर होती है, 18 मीटर होती है या फिर डी ऑप्शन है 39 मीटर। बिल्कुल जितने भी स्टूडेंट्स पेड ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं, नए बैच से जुड़ना चाहते हैं, इसी नंबर पर आप लोग कांटेक्ट कर सकते हैं और 3 मंथ वैलिडिटी के साथ में आप लोग ज्वाइन हो सकते हैं पेड ग्रुप से, जो कि आपका बैच अब जो नया शुरू हो रहा है। 139 में सी ऑप्शन है, 18 मीटर से रिलेट करेगा, सी उत्तर करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। वॉलीबॉल के कोर्ट की चौड़ाई बताइएगा वह कितनी होती है। जो वॉलीबॉल का कोर्ट है इसकी जो चौड़ाई होती है 55 मीटर, 9 मीटर या फिर 22 मीटर, और एक डी ऑप्शन है 40 मीटर। तो 140 में आप लोगों का आंसर जो है ये कौन सा सही है देखिएगा। 140 में सही ऑप्शन हो जाएगा 9 मीटर से रिलेट करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। वॉलीबॉल खेल में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? जो वॉलीबॉल का गेम है इसमें जो खिलाड़ियों की संख्या होती है वह 6, 12, 8 या फिर 10। नेक्स्ट क्वेश्चन, वॉलीबॉल खेल में टाइम आउट कितने सेकंड का होता है? इसमें जो टाइम आउट दिया जाता है वह कितने सेकंड का होता है? बिल्कुल जो भी स्टूडेंट फर्स्ट टाइम चैनल पर विजिट कर रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें, क्योंकि मोस्ट से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज आप सभी लोगों को चैनल पर डेली का डेली प्रोवाइड की जाती है। 20 सेकेंड, 30 सेकेंड, 40 सेकेंड या फिर डी ऑप्शन है 50 सेकेंड। 142 में आप लोग आंसर अटेम्प्ट कीजिएगा कि यहां पे जो आंसर है आपका राइट आंसर हो जाएगा क्या, 30 सेकेंड। नेक्स्ट क्वेश्चन, वॉलीबॉल का खेल कितने घंटों का होता है, कितने आवर्स का होता है ये गेम? 1 आवर्स, 2 आवर्स, 3 आवर्स या फिर कोई इसमें टाइमिंग सेट आउट नहीं होती है।
बताइए। सही आंसर आप लोग की स्क्रीन पर आ चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं। वॉलीबॉल खेल का पहला नाम क्या था? इसका जो पहले का नाम था वो क्या था? पिंग पोंग, मिंटोनेंट, ए और बी दोनों, या फिर इनमें से कोई भी ऑप्शन सही नहीं है। 144। और जब तक आप सफल नहीं होते तब तक के आपको मेहनत करनी है और सफलता 100% मिलेगी, क्योंकि एग्जाम उसी स्टूडेंट का क्रैक होता है जो तैयारी लगातार करता। बस सही दिशा में सही तरीके से आप तैयारी कीजिएगा, आपके एग्जाम्स अवश्य क्रैक होंगे। 144 होते हैं आपके बी ऑप्शन से रिलेट करता है, इसमें आपका बी उत्तर सही आंसर है। जब आप मेहनत करते हैं तो आपकी जो किस्मत है वो भी साथ देती है, भले ही आपको थोड़ा सा टाइम लगे लेकिन सफलता मिलेगी जरूर, क्योंकि कभी भी मेहनत बेकार नहीं जाती है। वॉलीबॉल की एफ आई वी बी में डी का क्या मतलब है? इसमें डी का क्या मतलब है? तो यहां आंसर से रिलेट करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वॉलीबॉल में प्रथम द्रोणाचार्य विजेता का क्या नाम है? द्रोणाचार्य पुरस्कार की बात करेंगे तो यहां पे वॉलीबॉल में किसको पहला प्राप्त हुआ है? ए पलवनी स्वामी को, ए रमन राव, दोनों या फिर इनमें से किसी को नहीं। किसको मिला है ये? क्वेश्चन नंबर 146, सही आंसर से आप लोग अटेम्प्ट कीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न। बिल्कुल 210 क्वेश्चन की मैराथन वीडियो आप लोग देखिएगा और इसमें आप लोग स्कोरिंग कीजिएगा कितने क्वेश्चन पार्ट वन पार्ट टू को मिला के आपके सही हुए हैं। सही आंसर आप लोग का हो जाता है यहाँ पे ए रमन राव से रिलेटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। वॉलीबॉल की प्रथम विश्व कप प्रतियोगिता कब हुई? जो वॉलीबॉल की प्रथम विश्व कप प्रतियोगिता हुई थी ये कौन से सन में हुई थी? उन्नीस सौ उनचास, बावन, इक्यावन, कोई नहीं। देखिए सही आंसर आप लोग का क्या होना चाहिए? वॉलीबॉल की प्रथम विश्व कप प्रतियोगिता उन्नीस सौ उनचास, उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ इक्यावन या फिर इनमें से किसी से ऑप्शन रिलेट नहीं करता है। एक सौ सैंतालीस, तो ये हो जाएगा आपका उन्नीस सौ उनचास, इसका राइट आंसर है ए ऑप्शन इसमें सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, वॉलीबॉल की प्रथम विश्व कप प्रतियोगिता कहाँ हुई थी? जो वॉलीबॉल है इसकी जो प्रथम विश्व कप प्रतियोगिता हुई थी, इसका जो आयोजन हुआ था ये कहाँ हुई थी? चेकोस्लोवाकिया में हुई थी, मास्को, न्यू दिल्ली या फिर इनमें से कोई भी ऑप्शन सही नहीं है। 148, सभी लोग आंसर अटेम्प्ट कीजिएगा। चेकोस्वा-, चेक-, चेकोस्लोवाकिया से रिलेट करता है, यहाँ पे ए ऑप्शन इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। 1917 में वॉलीबॉल खेल में नेट की ऊंचाई कितनी होती है? तो यहाँ पे आपको बात बताना है, इसमें से जो उपरोक्त क्वेश्चन है इसके अकॉर्डिंग जो चार ऑप्शन आपके स्क्रीन पर दिए हुए हैं इसमें कौन सा ऑप्शन आपका सही आंसर है? 149, बोलिए। 2.43 मीटर है, 2.24 मीटर है, 2.44 मीटर है या फिर 2.00 मीटर। 149 राइट आंसर से उत्तर आप लोग अटेम्प्ट कीजिएगा एक सौ उनचास। सही आंसर हो जाएगा 2.44 मीटर, सी ऑप्शन इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। लिब्रो अटैक लाइन से आगे खेल सकता है। जो लिब्रो है वह अटैक लाइन से आगे खेल सकता है, हाँ, नहीं, नहीं, हाँ, या फिर इनमें से कोई नहीं। थोड़ा सा कंफ्यूजिंग क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। जो सी ऑप्शन दिया है यहां पे हाँ व नहीं दोनों दिया है, इसका मतलब, और ये डी ऑप्शन जो है ये दोनों इनमें से कोई नहीं है। तो अब उत्तर आप लोग अटेम्प्ट कीजिए, राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बिलियर्ड्स खेल का जन्मदाता जो है देश वो कौन सा है? England, France, America, Germany. 151 बिल्कुल आपका इंपॉर्टेंट प्रश्न है, राइट आंसर आप लोग देखिए। सभी लोगों का आंसर यहां पर रिलेट करता है बी ऑप्शन से। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सर्वप्रथम बिलियर्ड्स को किनके द्वारा लाया गया था? जो भारत में बिलियर्ड्स को सर्वप्रथम लाया गया था ये फ्रांस, यूनानियों के द्वारा, अंग्रेजों के द्वारा या फिर पुर्तगालियों के द्वारा। 152 बताइए, भारत में सर्वप्रथम बिलियर्ड्स को किनके द्वारा लाया गया? सही आंसर आप लोग देखिएगा, इसमें से कौन सा आप लोगों का हो जाएगा। 152 मैक्सिमम गेम्स आप लोग को पता है कि अंग्रेज यानी इंग्लैंड के द्वारा लाए गए हैं, वहां पे आपका राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाट शब्द किस खेल से संबंधित है? जो पाट शब्द है यह कौन से खेल से रिलेट करता है? ऑप्शंस में आपको एक अटेम्प्ट करना है। bpsc के एग्जाम को क्रैक करने के लिए रिवीजन अति आवश्यक है आप लोग के लिए। Snooker, boxing, billiards, judo. 153 सही आंसर यहां पे आप लोगों का हो जाएगा, बिलियर्ड्स से रिलेट करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हैजर्ड शब्द किस खेल से संबंधित है? जो हैजर्ड शब्द है वह कौन से खेल से रिलेटेड है?
हॉकी, बिलियर्ड्स, स्नूकर, जूडो, तो ये भी आपका बिलियर्ड्स से रिलेटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करेंगे, बिलियर्ड्स की गेंद का भार कितना होता है? जो बिलियर्ड्स की गेंद है इसका जो भार होता है, जो वेट होता है वह कितना होता है? देखिए 155, 52.5 mm होता है, 85 mm होता है, 35 mm होता है या फिर 5 mm होता है। 155 में सही आंसर हो जाएगा बिलियर्ड्स की गेंद का भार जो होता है बावन दशमलव पांच एम एम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे, बिलियर्ड्स में प्रयोग होने वाली मेज की लंबाई कितनी होती है? इसमें जो प्रयोग होने वाली मेज की लंबाई होती है वह कितनी होगी? तीन दशमलव चार चार मीटर, पांच दशमलव पांच पांच मीटर, छह दशमलव चार तीन मीटर या फिर सात दशमलव छह पांच मीटर। ओ एम आर सीट अगर आपके पास में है तो प्रैक्टिस सेट या फिर आपको मैराथन वीडियो जो दिया जाता है उस पर लगाइएगा, और साथ में प्रैक्टिस सेट्स तो आपको एम आर सीट पर लगाने चाहिए, क्योंकि उससे आप लोग के जो एग्जाम्स में सर्कल्स में गलतियां होती वो गलतियां नहीं होंगी। जब आपकी पहले से प्रैक्टिस होगी तो वो कुछ मिस्टेक्स जो है आपके एग्जाम में नहीं होंगी, जो आप लोग आंसर अटेम्प्ट करेंगे वही आपका सर्किल होगा, क्योंकि आप लोग जल्दबाजी में ये गलतियां करते हैं। तो इसलिए अभी जब यहां से आप प्रैक्टिस करते रहेंगे तो आपकी जो मिस्टेक्स वो एग्जाम हॉल में कम होंगे, क्योंकि जो एटमॉस्फेयर होता है एग्जाम हॉल और घर पे सॉल्व करने में वो बहुत ही अंतर देता है 10 से 15 नंबर्स का। ये जो 10 से 15 नंबर वेरी करते हैं यही आपके सिलेक्शन को निर्धारित करने का कार्य करते हैं। इसलिए आप लोग अपनी तैयारी जो कर रहे हैं इसमें रिवीजन अगर आप प्रैक्टिस सेट्स का कर रहे हैं, प्रैक्टिस सेट लगा रहे हैं, तो कोई भी प्रैक्टिस सेट आप लगाए, चाहे यूट्यूब चैनल से लगाइए या फिर आप ऑफलाइन प्रैक्टिस सेट लगा रहे हो, एक ओ एम आर सीट उठाइएगा, उसमें आप लोग क्वेश्चन देखने के बाद में अपना सर्किल बनाइएगा, क्योंकि ए बी सी डी जब आप रफ कॉपी पे लिखते हैं तो ए कट करके बी को आप लोग तुरंत बना दे, लिख देते हैं। इसलिए जो ओ एम आर सीट होगी उसमें एक बार जो सर्किल बन गया वही आपका आंसर मान्य होता है। तो आप लोग ज़्यादातर कोशिश कीजिएगा जब भी प्रैक्टिस सेट लगाइए तो O M R sheet print out करा लीजिएगा, उस पर सॉल्व कीजिएगा, उससे आपको एग्जाम में बेनिफिट अवश्य प्राप्त हो सकता है। ए ऑप्शन इसका सही आंसर होगा 3.44 मीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं, क्योंकि ये इसलिए आपको बताया जा रहा है क्योंकि एक स्टूडेंट बस्ती के थे जिन्होंने ये गलती की थी, उनका सिलेक्शन जो क्वेश्चंस उनके थे वो सही थे, लेकिन थोड़ी सी ओ एम आर सीट में गलती की वजह से उनका सिलेक्शन रुक गया था। इसलिए आप सभी लोग या फिर जो स्टूडेंट्स अभी तक इस तरीके की मिस्टेक्स किए हों वो मिस्टेक्स दोबारा ना होने पाए और आप लोग का सिलेक्शन सुनिश्चित हो सके। 157 है, बिलियर्ड्स में प्रयोग होने वाली मेज की चौड़ाई जो होती है वह कितनी होती है? 5.55 मीटर होती है, 4.44 मीटर होती है, 1.50 मीटर या फिर 3.66 मीटर। एक सौ सत्तावन, यहां पे आंसर आप लोग का 1.50 मीटर एग्जैक्टली आप लोग का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है डब्ल्यूसीबीएस इसकी स्थापना कब हुई? इसकी स्थापना 1972 में हुई, 1992, सन 2000 या फिर डी ऑप्शन है सन 2008 में हुई थी डब्ल्यूसीबीएस की स्थापना। 158 ये स्थापना हुई थी सन 2000 में। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है डब्ल्यूसीबीएस का मुख्यालय बताना है आपको, ये कहां पर स्थित है, इसका जो मुख्यालय अवस्थित है वह कहां स्थित है। 159 बताइए। उपरोक्त में से आपका आंसर हो जाएगा इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। बिलियर्ड्स की गेंद का जो वजन होता है वह कितना होता है? जो बिलियर्ड्स की गेंद होती है इसका जो वजन होता है वो कितना होता है? देखिए 3 ग्राम होता है, 6 ग्राम होता है, 5 ग्राम होता है या फिर डी ऑप्शन है 8 ग्राम। 160 में बिल्कुल ए ऑप्शन आप लोग का है, यहाँ पे ए ऑप्शन से रिलेट करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। बिलियर्ड्स में कितनी रंगों की गेंदों का प्रयोग किया जाता है? इसमें जो रंग कितनी गेंदों का प्रयोग किया जाता है? 5, 2, 3 या फिर 4। 161। इसके पहले की वीडियोस के लिए यूट्यूब पर सर्च कीजिएगा physical education by pankaj sir. जो भी वीडियो जो भी पार्ट आप देखना चाहते हैं वहां से आप लोग सर्च करके देख सकते हैं बिल्कुल। और जो भी पेड ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं इसी नंबर पर आप लोग पेमेंट कर सकते हैं। फोन पे, गूगल पे, अमेजन पे, पेटीएम अकाउंट पे, व्हाट्सअप पेमेंट या फिर किसी अन्य के माध्यम से भी आप पेमेंट करके स्क्रीनशॉट सेंड करके तुरंत ग्रुप से ज्वाइन हो सकते हैं और बहुत बेहतरीन तरीके से अपनी तैयारी को कंप्लीट कर सकते हैं। सी ऑप्शन 161 का हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं। बेसबॉल जो है किस देश का राष्ट्रीय खेल है? तो बेसबॉल की अगर बात करेंगे तो ये कौन से देश का राष्ट्रीय खेल है? भारत, चीन, जापान, अमेरिका। देखिए बेसबॉल किस देश का राष्ट्रीय खेल है? तो बेसबॉल जो है ये आप लोगों का आंसर आ जाना चाहिए यहाँ पे सही से डी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। आईबीएएफ की स्थापना कब हुई? आईबीएएफ जो है इसकी जो स्थापना हुई थी ये कौन से सन में हुई थी? सन 1900, सन 1950, 1938 या फिर 1935। 163 इसकी स्थापना हुई थी सी ऑप्शन 1938 में राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। बेसबॉल वर्ल्ड कप की शुरुआत कब हुई थी? जो बेसबॉल वर्ल्ड कप है इसकी जो शुरुआत हुई थी वह कब हुई बताइए।
क्वेश्चन नंबर 163, 163 हो जाएगा आपका सी ऑप्शन, यहाँ पे 1960 से रिलेटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। बेसबॉल खेल में बॉल फेंकने वाले खिलाड़ी को क्या कहा जाता है? जो बेसबॉल का खेल है इसमें जो बॉल फेंकने वाला खिलाड़ी होता है इसको क्या कहते हैं? पिचर कहते हैं, बॉलर कहते हैं, थ्रोवर कहते हैं, या फिर इनमें से कुछ नहीं कहते हैं। क्या डी ऑप्शन होगा, सी होगा, बी होगा या फिर ए होगा? 165। तो ये बेसबॉल खेल में बॉल फेंकने वाला जो खिलाड़ी होता है उसको पिचर बोलते हैं। ए ऑप्शन इस प्रश्न का सही आंसर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। बेसबॉल की एक टीम में कुल कितने खिलाड़ी होते हैं? इसमें जो कुल खिलाड़ी होते हैं वो कितने होते हैं? 11, 10, 12 या फिर 15? इसमें कुल खिलाड़ी होते हैं 15। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दिया हुआ है, बेसबॉल के खेल में कितने खिलाड़ी मैदान में खेलते हैं? इसमें कितने खिलाड़ी हैं जो मैदान में खेलते हैं? 10 खिलाड़ी खेलते हैं, 9 खेलते हैं, 5 खेलते हैं या फिर 12 खेलते हैं? बताइए बेसबॉल का जो खेल है इसमें कितने खिलाड़ी मैदान में खेलते हैं? तो इसमें जो खिलाड़ी खेलते हैं ये 9 खेलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। बेसबॉल का मैच कितनी इनिंग्स का होता है? जो बेसबॉल का मैच होगा वो कितनी इनिंग्स का होता है ये आप लोग को बताना है कमेंट के माध्यम से। 168 का। यहाँ पे सभी ऑप्शंस रॉन्ग दिए हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। बेसबॉल में जो बॉल की परिधि होती है वह कितनी होती है? 168 नहीं 169 पे मूव कीजिएगा। एक सौ उनहत्तर, बिल्कुल 210 क्वेश्चंस। इसमें आप लोग देखिएगा एग्जैक्ट दोनों वीडियोस को मिला के आप लोग एक एक बार रिवीजन कीजिएगा और फिर से आपको ये 210 क्वेश्चन एक साथ में दिए जाएंगे। इसमें देखिएगा एग्जैक्ट आप लोग का रिवीजन के बाद में कितना इसको बूटअप होता है। यहाँ पे ए आंसर से रिलेट करेगा, ए उत्तर इसका सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं। स्लॉगर के मोटे भाग का व्यास कितना होता है? इसका जो मोटा भाग है इसका जो व्यास होगा वह कितना होगा? 2.625 इंच होगा क्या? 3.5 इंच, 2 इंच या फिर 3 इंच? 170। सभी लोग आंसर अटेम्प्ट कीजिए। सही उत्तर आपका है ए ऑप्शन 2.625 इंच से रिलेट करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है यहाँ पे आपकी स्क्रीन पर, राइट आंसर से रिलेट कर जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 171। बेसबॉल में कितने खिलाड़ी आउट होने के बाद जो है दूसरी टीम की इनिंग आती है? कितने खिलाड़ियों के आउट होने के बाद दूसरी जो टीम है इसकी इनिंग आती है? 2, 4, 5 या फिर 3?
171 सभी लोगों के आंसर्स यहां पे आ चुके हैं, डी ऑप्शन इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। एक मानक स्विमिंग पूल जो है इसकी लंबाई कितनी होती है? एक मानक स्विमिंग पूल की लंबाई बताइएगा। 55 मीटर होती है, 65 मीटर होती है, 50 मीटर होती है या फिर 66 मीटर होती है। 172 मानक स्विमिंग पूल जो होता है इसकी लंबाई होती है 50 मीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। एक मानक स्विमिंग पूल की चौड़ाई कितनी होती है? जो मानक स्विमिंग पूल है इसकी जो चौड़ाई होगी वह कितनी होती है? 25, 66, 44 या फिर 33 मीटर। बोलिए। इसकी जो मानक स्विमिंग पूल है इसकी जो चौड़ाई होती है वो 25 मीटर होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। वाटर पोलो की गेंद का भार कितना होता है? जो वाटर पोलो है इसकी गेंद का जो वेट होता है वह 400 से 450 ग्राम होता है, 500 ग्राम होता है, 450 से 500 ग्राम, या फिर डी ऑप्शन दिया हुआ है आपका 600 ग्राम। 174 आप लोगों की स्क्रीन पर क्वेश्चन है, इसमें राइट आंसर अटेम्प्ट कीजिएगा। मैराथन वीडियो में अपनी स्कोरिंग अवश्य कीजिएगा कि आप लोगों के कितने क्वेश्चंस सही हुए हैं। 174 नंबर आपका आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन, 400 से 450 ग्राम। और प्रैक्टिस सेट्स को आप लोग रिवीजन करते टाइम पे हेडफोन लगाइएगा और क्वेश्चंस को देखते जाइएगा, सुनते जाइएगा, आंसर्स आपके माइंड में फीड होते जाएंगे। 175, क्योंकि मैक्सिमम क्वेश्चंस ऑलरेडी आप लोग को आते हैं, बस आपको रिवीजन की जरूरत है। और जो भी स्टूडेंट पेड ग्रुप से जुड़े हुए हैं और रिवीजन कर रहे हैं कंटिन्यू, वो लोग अपनी तैयारी इसी तरीके से जारी रखें, क्योंकि आप लोगों का सिलेक्शन निश्चित तौर पर होगा, क्योंकि आप लोग लगातार मेहनत जारी रखे हुए हैं। 175 का आंसर हो जाएगा 68 से 71 सेंटीमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महिलाओं के लिए गेंद की परिधि कितनी होती है? जो महिलाओं के लिए गेंद की परिधि होती है वह कितनी होती है? देखते हैं आंसर यहां पे 55 से 65 सेंटीमीटर, 65 से 67 सेंटीमीटर, 68 से 71 सेंटीमीटर या फिर 63 से 64 सेंटीमीटर। तो बी ऑप्शन आपका है 65 टू 67 सेंटीमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, वाटर पोलो में गोलकीपर जो होता है किस रंग की टोपी पहनता है? जो वाटर पोलो का गेम है इसमें जो गोल कीपर है वो कौन से रंग की टोपी पहनता है? पीली, सफेद, काली या फिर लाल?
177 राइट आंसर यहां पे हो जाएगा आपका रेड से रिलेटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। वाटर पोलो के एक मैच में कितने खिलाड़ी बदले जा सकते हैं? जो वाटर पोलो का एक मैच होता है उसमें कितने खिलाड़ी बदले जा सकते हैं? 6, 5, 3 या फिर 7? देखिए राइट आंसर इसमें आप लोग का हो जाता है डी ऑप्शन। यहां पे नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। वाटर पोलो में मध्य रेखा किस रंग की होती है? जो वाटर पोलो का गेम है इसमें जो मध्य रेखा होती है वह कौन से रंग की होती है? पीली होती है, हरी होती है, लाल होती है या फिर सफेद होती है? देखिए एक सौ उन्यासी वाटर पोलो की बात करेंगे तो ई 179 हो जाएगा आपका डी ऑप्शन, सफेद हो जाता है इसका right answer. Next question है, वाटर पोलो में गोल पोस्ट की चौड़ाई कितनी होती है? इसमें जो गोल पोस्ट है उसकी चौड़ाई आप लोग बताइएगा कितनी होगी? 2 मीटर, 6 मीटर, 3 मीटर या फिर 5 मीटर? 180, 180 में आपका आंसर होगा 3 मीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओलंपिक ध्वज कब तैयार किया गया था? जो ओलंपिक ध्वज है ये कौन से सन में तैयार किया गया था? बहुत आसान क्वेश्चन है, सभी लोगों का आंसर यहां पे राइट आ रहा है। बिल्कुल 30 क्वेश्चंस आप लोग के अभी बचे हुए हैं, सभी का आंसर इसमें क्या होना चाहिए? जल्दी से आप लोग कमेंट कीजिएगा, सही आंसर आप लोग का क्या सी ऑप्शन से रिलेट करेगा? राइट आंसर से रिलेट करना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पे सी उत्तर हो जाएगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन, ओलंपिक ध्वज को कितने, किसने तैयार किया था? ये भी आप लोग का आसान क्वेश्चन है, वन ट्वेंटी, वन एटी टू बताइएगा खूब। नेक्स्ट क्वेश्चन, ओलंपिक ध्वज पहली बार कब फहराया गया? ओलंपिक का जो ध्वज है वो फर्स्ट टाइम कब फहराया गया? 1936, 1896, 1900 या फिर 1920? 183 ओलंपिक ध्वज जो है फर्स्ट टाइम कब फहराया गया था? ये फहराया गया था 1920 में। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे, ऑप्शन के अकॉर्डिंग आपका आंसर सही आना चाहिए। ओलंपिक ध्वज जो है पहली बार कहां फहराया गया? जो ओलंपिक का ध्वज है वो फर्स्ट टाइम कहां फहराया गया था? Antwerp Belgium, Paris France, Athens Greece, Berlin Germany.
184। देखिए फर्स्ट टाइम की बात की जा रही तो एंटवर्प बेल्जियम से रिलेट करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओलंपिक के झंडे का आधार जो है किस रंग का होता है? जो ओलंपिक के झंडे का आधार होता है वह कौन से कलर का होता है? सभी ऑप्शंस हैं आपकी स्क्रीन पर। बहुत इजी क्वेश्चन, इसलिए इजी है क्योंकि आप लोग इन क्वेश्चंस को पढ़ चुके हैं। राइट आंसर से रिलेटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। ओलंपिक के झंडे में कितने छल्ले बने होते हैं? अभी आपकी परसों की लाइव क्लास में आपको क्वेश्चन दिया गया था, आप लोगों का आंसर भी वहां पे आया था और राइट आंसर जो हो जाएगा यहां पे आपका डी ऑप्शन से रिलेट करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, ओलंपिक खेल कितने वर्ष के बाद आयोजित किए जाते हैं? ये भी आप लोगों का क्वेश्चन वहां पे था, बस ऑप्शंस चेंज थे, जो सीरियल नंबर ऑप्शंस का दिया हुआ वो वहां पे डिफर था। देखिए 4 ईयर। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करेंगे। आईओसी कितने वर्ष पहले अगले होने वाले ओलंपिक के शहर की घोषणा करता है? 4 साल, 6 साल, 2 साल, 7 साल। बिल्कुल जल्दी जल्दी आप लोग आंसर अटेम्प्ट कीजिएगा और अपनी स्कोरिंग अवश्य कीजिएगा कितने क्वेश्चंस आपने सही किए हैं। जो भी पेड ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं nine six two one eight one nine two zero nine पर कांटेक्ट कर सकते हैं। इसी नंबर पर आप लोग पेमेंट करके ग्रुप से ज्वाइन हो सकते हैं, क्योंकि physical education से रिलेटेड आप लोग को डेली का डेली मॉक टेस्ट, क्विज या फिर एग्जाम पैटर्न पर प्रैक्टिस और कुछ ना कुछ ग्रुप के अंदर आपको डेली प्रोवाइड किया जाता है, जिससे आपकी तैयारी बहुत बेहतरीन तरीके से कंप्लीट हो सकती है। तो 188 क्वेश्चन में आप लोगों का जो आंसर आ रहा है, सही उत्तर जो हो जाएगा बी ऑप्शन इसमें होता है सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, ओलंपिक खेल का आयोजन कितने दिन चलता है? इसका जो गेम होता है वो कितने डेज तक चलता है? 14 days, 4 days, 16 days, 8 days या फिर 18 डेज। देखिए सही आंसर 189 में आपका बी ऑप्शन से रिलेट करता है, बी उत्तर इसमें राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं। ओलंपिक खेल का आवंटन किसे दिया जाता है? जो ओलंपिक के गेम्स हैं इसका जो आवंटन दिया जाता है ये किसको प्रदान किया जाता है? देखिए ये प्रदान किया जाता है यहाँ पे शहर को। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। ओलंपिक के, ओलंपिक खेल का जो मुख्यालय, जो ओलंपिक का मुख्यालय है ये कहाँ पर अवस्थित है?
देखिए 191, बिल्कुल बेहतरीन प्रश्न है, सभी लोग अपना उत्तर अटेम्प्ट कीजिएगा। एक सौ इक्यानबे ल्यूसाने स्विट्जरलैंड। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। प्रथम आधुनिक कालीन ओलंपिक जो है इनका आयोजन कहां आयोजित हुआ? जापान, रूस, ग्रीस की राजधानी एथेंस या फिर अमेरिका? बिल्कुल प्रैक्टिस सेट्स कंटिन्यू आपको दिए जा रहे हैं। अगर नवंबर में आज 19 डेज है तो आपके 19 प्लस प्रैक्टिस सेट्स लगातार मिले हैं। आप लोग चैनल से रिपीट अवश्य कीजिएगा क्योंकि एक एक दिन में दो दो प्रैक्टिस सेट्स मैराथन वीडियोस का लिंक भी आपको दिया जा रहा है। सभी लोग अपनी तैयारी बेहतरीन कीजिएगा। ग्रीस की राजधानी एथेंस हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओलंपिया नामक स्थान पर म्यूजियम कब बनाया गया? जो ओलंपिया नामक स्थान है यहाँ पर जो म्यूजियम बनाया गया था वह कब बनाया गया था? 1996 में बनाया गया था, 1886 में बनाया गया था, 1993 या फिर 1943 में बनाया गया। 193 सही आंसर आप लोग का जो यहां पे होगा एक सौ तिरानबे में, बिल्कुल करेक्ट आंसर आ चुका है सी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस ओलंपिक में महिलाओं ने प्रथम बार प्रतिभाग किया? कौन सा ओलंपिक है जिसमें महिलाओं ने फर्स्ट टाइम पार्टिसिपेट किया? 194। बिल्कुल तैयारी आप लोगों की बेहतरीन है। इस तैयारी को आप लोग और बेहतरीन कर सकते हैं अपना रिवीजन कंप्लीट करके। एक सौ चौरानबे में आप लोगों का जो आंसर है ये है 1900 पेरिस फ्रांस से। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं, किस ओलंपिक में प्रथम बार शपथ ली गई? कौन सा ओलंपिक है जिसमें फर्स्ट टाइम शपथ ली गई? देखिए 1900 Paris France, 1928 Amsterdam Holland, 1920 Antwerp Belgium, 1924 Paris France. 195 सही आंसर से उत्तर जो रिलेट करता है यहां पे सी ऑप्शन हो जाता है 1920 एंटवर्प बेल्जियम से रिलेटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, किस ओलंपिक में भारतीय हॉकी टीम ने पहला स्वर्ण पदक जीता था? ये कौन सा ओलंपिक है? सभी लोगों का आंसर यहां पे हो जाएगा 1928। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस ओलंपिक में भारतीय हॉकी टीम ने पहला स्वर्ण पदक जीता?
बिल्कुल जो आपकी लाइव क्लास थी उसमें क्वेश्चन दिया जा चुका है। 1900 पेरिस फ्रांस, 1928 एम्स्टर्डम हॉलैंड, 1924 पेरिस फ्रांस या फिर 1920 एंटवर्प बेल्जियम। देखिए सही आंसर हो जाएगा 1928 एम्स्टर्डम हॉलैंड से रिलेटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं। किस ओलंपिक में पहली बार खेल गांव बनाए गए? कौन सा ओलंपिक है जिसमें फर्स्ट टाइम खेल गांव बनाए गए? 1928 एम्स्टर्डम हॉलैंड, 1936 बर्लिन, 1932 लॉस एंजल्स अमेरिका या फिर डी ऑप्शन है 1900 पेरिस फ्रांस। क्या ऑप्शन आप लोग का यहां पे करेक्ट है? किस उत्तर से आप लोग रिलेट करेंगे? कौन सा ऑप्शन सही आंसर से संबंधित है? बिल्कुल बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। 198 हो जाएगा 1932 Los Angeles America. Next question है, ओलंपिक का उद्घाटन कौन करता है? जो ओलंपिक है इसका जो उद्घाटन होता है ये राष्ट्रपति करता है, मेयर करता है, मेजबान देश का राष्ट्र अध्यक्ष या फिर आईओसी का अध्यक्ष। इसका उद्घाटन करने का कार्य जो होता है मेजबान देश का राष्ट्र अध्यक्ष करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओलंपिक में मेजबान देश के राष्ट्र अध्यक्ष को उद्घाटन के लिए कौन आमंत्रित करता है? इसके लिए जो आमंत्रित करता है ये कौन? आईओसी का अध्यक्ष, राष्ट्रपति, मेयर या फिर प्रधानमंत्री। देखिए 200 क्वेश्चन किस ऑप्शन से रिलेट करेगा? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। हाँ, बुक्स में आपको आंसर कहीं कहीं पे अलग भी मिलता है, तो राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न में आपका आईओसी के अध्यक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस ओलंपिक में डोप टेस्ट की शुरुआत हुई? क्वेश्चन नंबर है 201। 1960 रोम इटली, सन 1900 पेरिस फ्रांस, 1968 मैक्सिको सिटी मैक्सिको या फिर डी ऑप्शन है उन्नीस सौ बानबे बार्सिलोना स्पेन। 201 सभी लोग आंसर अटेम्प्ट कीजिएगा। इस प्रश्न में आपका उत्तर कौन सा है? सही आंसर आप लोग का है 1960 रोम इटली। बिल्कुल बहुत बेहतरीन तरीके से आप लोग के कंपटीशन की तैयारी हो रही है। बस इसी तरीके से आप लोग जो अन्य एग्जाम्स यूपी से रिलेटेड हैं या फिर एमपी से रिलेटेड है या फिर राजस्थान से संबंधित उत्तराखंड से रिलेटेड physical education का है, उसको क्रैक करने के लिए इसी तरीके से आप लोग कंटिन्यूटी बनाए रखिएगा।
बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आप लोग को डेली चैनल पर प्रोवाइड किए जाते हैं। जो भी स्टूडेंट पेड ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं, जो तैयारी एक जो सिस्टमैटिक तरीका डेली ग्रुप में जो क्वेश्चंस दिए जाते हैं उनको अगर आप डेली रिपीट कर रहे हैं, डेली पढ़ रहे हैं, तो कहीं ना कहीं आपकी तैयारी बेहतरीन होगी और आप एक जो कंपटीशन का माहौल होता है उससे जुड़े रहेंगे। जो भी जुड़ना चाहते हैं फाइव हंड्रेड रुपीज़ का पेमेंट करके ग्रुप से ज्वाइन हो सकते हैं। इसी नंबर पर आप लोग फ़ोन पे, गूगल पे, पेटीएम अकाउंट पे, व्हाट्सअप पेमेंट, अमेजन पे, जिसके माध्यम से ज्वाइन करना चाहते हैं ज्वाइन कर सकते हैं पेमेंट करने के उपरांत। जैसे ही आप पेमेंट करते हैं उसके बाद वेरिफिकेशन होगा, उसके जस्ट बाद आपको ग्रुप से ऐड कर दिया जाएगा। डी ऑप्शन हो जाता है इस क्वेश्चन का। शुभंकर की शुरुआत किस ओलंपिक में हुई थी? तो 1968 Mexico City, Mexico. Next question है, हाई एल्टीट्यूड पर पहली बार ओलंपिक कब आयोजित हुए? जो हाई एल्टीट्यूड है इस पर फर्स्ट टाइम जो ओलंपिक आयोजित हुए 1960 में आयोजित हुए, 1968, 1996 या फिर एक डी ऑप्शन दिया हुआ है 1988। देखिए हाई एल्टीट्यूड पर फर्स्ट टाइम ओलंपिक का आयोजन जो हुआ था 1968 में हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। हाई एल्टीट्यूड पर पहली बार ओलंपिक कहां आयोजित हुए? अभी आपने पढ़ा कौन से सन में हुए, अब ये कहां आयोजित हुए? दोनों क्वेश्चंस एक ही से रिलेटेड हैं लेकिन ये अलग-अलग किए गए हैं। आप देखिए, Rome Italy, Mexico City Mexico, Atlanta America, Seoul South Africa. क्या आंसर है? 204 नंबर में मैक्सिको सिटी मैक्सिको से रिलेट करता है, बी ऑप्शन राइट आंसर। जितने भी स्टूडेंट्स बिहार के लिए और स्टेट के लिए हरियाणा स्टेट की तैयारी कर रहे हैं, सभी लोग एक कंटिन्यूटी के साथ में तैयारी करते रहिएगा, क्योंकि आप सभी का एग्जाम नेक्स्ट मंथ में होना है, जिसके लिए आपके पास में 20 दिन मैक्सिमम बचे हुए हैं, जिसमें आप लोगों को रिवीजन भी कंप्लीट करना है, प्रैक्टिस सेट्स भी सॉल्व करने हैं और जो भी आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं उनको भी आपको पढ़ना है। इसलिए जितना भी टाइम आप यूटिलाइज कर सकते हैं उतना यूटिलाइज कीजिएगा, अच्छी तरीके से तैयारी को कंप्लीट कीजिएगा। आने वाले एग्जाम्स जो आप दे रहे हैं इसमें सफलता अवश्य प्राप्त होगी। ए ऑप्शन हो जाएगा। ओलंपिक गान की बात करते हैं तो प्रथम बार कब गाया गया? नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओलंपिक गान प्रथम बार कहां गाया गया? अब देखिएगा क्वेश्चन सभी एक जैसे हैं, बस थोड़ा थोड़ा सा चेंज होता है। रोम इटली, बर्लिन जर्मनी, या फिर आपकी स्क्रीन पर दिया हुआ है C option Atlanta America, Amsterdam Holland. क्या होगा?
ये हो जाएगा रोम इटली से रिलेट करता है। ए ऑप्शन इस प्रश्न का राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, एशिया की धरती पर पहला ओलंपिक कहां आयोजित किया गया था? तो फर्स्ट टाइम जो ओलंपिक आयोजित हुआ था ये रोम का शहर इटली में आयोजित हुआ था, टोक्यो जापान में हुआ था, मेलबर्न ऑस्ट्रेलिया या फिर पेरिस के फ्रांस के पेरिस में इसका आयोजन हुआ था। सही आंसर आप लोग की स्क्रीन पर है टोक्यो जापान। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करेंगे, एशिया की धरती पर पहला ओलंपिक कब आयोजित किया गया? जो एशिया की धरती पर पहला ओलंपिक आयोजित हुआ था ये कब आयोजित किया गया था? 1960, 1964, 1956 या फिर 1900 में? इसका आयोजन हुआ था 1964 में। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं, किस ओलंपिक में डोपिंग में पहला लिप्त खिलाड़ी पाया गया? कौन सा ओलंपिक है जिसमें डोपिंग में लिप्त पहला खिलाड़ी पाया गया था? 1964 Tokyo Japan, 1960 Rome Italy, 1956 Melbourne Australia, D option है सन 1900 पेरिस फ्रांस। 209 क्वेश्चन नंबर, आंसर आपका क्या है? बहुत बेहतरीन, बी ऑप्शन से रिलेटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी इस वीडियो का मैराथन वीडियो जो है आपकी उसका लास्ट प्रश्न है, प्रैक्टिस सेट का लास्ट प्रश्न है। इसमें आप लोग स्कोरिंग कीजिएगा कि एग्जैक्टली आपका जो सेकंड पार्ट है 110 क्वेश्चंस का, इसमें आपने कितने क्वेश्चंस करेक्ट किए हैं और जो दोनों वीडियो मिला के आपके 210 क्वेश्चंस होंगे उसमें आपका स्कोर क्या हुआ है, क्योंकि आपकी स्कोरिंग ही आपको आगे बढ़ने के लिए प्रेरित करती है, क्योंकि जिस तरीके से आप लोग स्कोर करते हैं उसी से आप लोग को पढ़ने के प्रति जो जुझा-, रुझान होता है वो बढ़ता जाता है। सही आंसर यहां पे हो जाएगा पहला भारतीय एथलीट जिसने ओलंपिक के फाइनल में प्रवेश किया। राइट आंसर यहां पे हो जाएगा मिल्खा सिंह, 400 मीटर से रिलेटेड है। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर। तो ये थे आज के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट mairathanclass के क्वेश्चंस। आप लोग को वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे अगर आप फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं और physical education की प्रिपरेशन करते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर दीजिएगा, जिससे जब भी आपके चैनल पर कोई भी वीडियो प्रोवाइड किया जाए उसका नोटिफिकेशन तुरंत आपको मिल सके। और जो भी स्टूडेंट जो नया बैच आपका physical education से रिलेटेड है उससे जुड़ना चाहते हैं तो इसी नंबर पर आप लोग पेमेंट कर सकते हैं और ग्रुप से ज्वाइन हो सकते हैं। अपनी स्कोरिंग करके बताइएगा कि 110 में से आपके कितने क्वेश्चन सही हो, और जो मैराथन वीडियो आपको मर्ज करके मिलेगा उसमें 210 में से कमेंट कीजिएगा एग्जैक्टली आपने कितने क्वेश्चंस रिवीजन के बाद में सही किए हुए हैं, क्योंकि आपकी जो स्कोरिंग होती है वो कहीं ना कहीं आपको सिलेक्शन के लिए एक कदम आगे बढ़ाती है। तो मिलते हैं नए वीडियो में नए क्वेश्चन के साथ में, तब तक के लिए पढ़ते रहिएगा, मेहनत करते रहिएगा, आने वाले एग्जाम्स में आप सभी को सफलता अवश्य प्राप्त होगी।